जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप लोग? राधे राधे भाई, राधे राधे सभी को। असल में आप लोग के लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट चल रही थी, इसी वजह से क्लास लेट हो गई हमारी। कैसे हैं आप लोग बताइए, कैसे हैं आप लोग भाई? बढ़िया हैं, मज़े में हैं? चलिए, बहुत शानदार, सभी के सभी लोग जो हैं वो लाइव हैं। देखिए अभी थोड़ी क्लास लेट स्टार्ट हुई है तो आप लोगों से थोड़ा सा इतना कहेंगे कि वीडियो को हर जगह पे शेयर कर दीजिए जहाँ जहाँ पर जुड़े हैं, ताकि बाकी बच्चे भी हमारे साथ में आ पाएँ, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है और काफ़ी ज़्यादा बच्चों को डाउट रहता है इस कंसेप्ट के ऊपर, इस टॉपिक के ऊपर में। तो आज की वीडियो में हम सब कुछ जो है वो बताने वाले हैं और लगभग हर तरह के सवाल आपको कराने वाले हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर लेकर, तो फॉर्मूला बुक के सीरीज़ में यहाँ पर जो है एक और वीडियो आपकी हाजिर है और ये वीडियो का जो नाम है हमारा मेरे भाई, वो हमारा एपी Arithmetic Progression समानांतर श्रेणी। ठीक है, एक वीडियो होगी हमारी समानांतर श्रेणी के ऊपर में, दूसरी वीडियो हमारी होगी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के ऊपर में। ठीक है, और आज हमने टोटल तीस सवाल आप लोगों के लिए सेलेक्ट किया है और चाहे दो घंटे लगे, ढाई घंटे लगे या जितनी भी देर लगे, मतलब उस पूरी की पूरी ये क्लास में हम आप लोगों के लिए कंप्लीट एपी जो है वो ख़त्म करा देंगे। ठीक है, आज के बाद भविष्य में कभी भी आप लोगों को Arithmetic Progression में कोई भी डाउट नहीं आएगा। ठीक है, अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो ये अपने आप में कंप्लीट होगा और इसमें मेरे भाई जो है कोई भी डाउट कहीं पर भी बचने की कोई भी संभावना नहीं होगी आप लोगों के लिए। ठीक है, आइए तो सबसे पहले मेरे भाई शुरू करते हैं आज के सेशन को लेके। लेकिन आज के सेशन को शुरू करने के पहले हम एक छोटा सा पॉइंट आप लोगों को बताना चाहेंगे। मैथ्स में मैं जितने भी स्पेशल वीडियो आप लोगों के लिए करवा रहा हूँ, वो सारी स्पेशल वीडियो जो है कि स्पेशल प्लेलिस्ट में हमने आप लोगों के लिए सेव करवा दी है। और वो स्पेशल प्लेलिस्ट क्या है ज़रा हमारी वो जान लीजिए। तो जब आप यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको एक प्लेलिस्ट दिखेगा दोस्त, और वो हमारा होगा यहाँ पर ब्रह्मास्त्र सीरीज़ के नाम से। आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्रह्मास्त्र सीरीज़ के नाम से, और कुछ चुनिंदे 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 वीडियो जो है हम यहाँ पर इस ब्रह्मास्त्र सीरीज़ वाले प्लेलिस्ट में ऐड कर रहे हैं ताकि आपको फ़ायदा इसका पहुँच पाए। जैसे मान लीजिए इस सीरीज़ के अंदर जब आप खोलेंगे यहाँ पे तो आपको कौन कौन सी वीडियो दिख जाएगी, जैसे डिजिटल सम का हो गया, सर्ड्स इंडिसेस का हो गया, सिंप्लीफिकेशन का हो गया, फ्रैक्शन कंपैरिजन का हो गया, ठीक है, लैडर कंसेप्ट हो गया, बार वाले सभी सवाल हो गए, ठीक है।
ठीक है। और उसके बाद बार वाले के बाद अभी हम पढ़ रहे हैं एपी Arithmetic Progression, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन और हार्मोनिक प्रोग्रेशन के जो रिलेशन हो गए हमारे यहाँ पर वो पढ़ेंगे। तो लगभग कुल मिलाकर सारी चीज़ें जो हैं ये एक स्पेशल प्लेलिस्ट में जा रही है ब्रह्मास्त्र सीरीज़ के नाम से, जो आप देखिएगा, ठीक है। अगर किसी ने कोई वीडियो मिस की होगी तो वो ज़रूर देख लेना, क्योंकि ये वो टॉपिक होते हैं जो मेरे भाई डायरेक्टली ना पूछकर एग्जामिनर इनडायरेक्ट वे में आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है और कहीं कहीं पर इनका प्रयोग होता है, ठीक है। तो आइए यहाँ पर शुरू करते हैं। समानांतर श्रेणी हमारा क्या होता है, Arithmetic Progression जो होता है मेरे भाई क्या होता है। Arithmetic Progression की अगर हम बात करें तो जैसे मानो कोई भी सीरीज जो लगातार तरीके से बढ़ती हो या कोई भी सीरीज जो लगातार तरीके से कम होती हो, उसे हम क्या बोलते हैं, एपी बोलते हैं, Arithmetic Progression बोलते हैं। यहाँ पे समझ रहे हैं मेरी बातों को लेकर आप। यहाँ पे जो सीरीज लगातार तरीके से बढ़े, जो जैसे मान लो कि यहाँ पर दो हो गया, दो के बाद मेरे भाई चार हो गया, चार के बाद छः हो गया, छः के बाद आठ हो गया, आठ के बाद दस हो गया, तो ये संख्या लगातार तरीके से बढ़ रही है। या जैसे मान लीजिए कि कोई सीरीज है पचास है, तीन कम हो गया तो सैंतालीस, तीन कम हो गया तो चौवालीस, तीन कम हो गया तो इकतालीस, ये भी हमारा क्या है, तो एक एपी है। यानी जो बढ़ती चली जाए उसे भी हम एपी में काउंट करते हैं और जो कम होती चली जाए हम उसे भी एपी में काउंट करते हैं, Arithmetic Progression में काउंट करते हैं। <clears throat> ठीक है, अब समझिए यहाँ पर इस बात को लेकर यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है और क्या नहीं, ठीक है। अब ये जैसे मान लीजिए कि कोई भी एक सीरीज होती है तो बढ़ती चली जाए वो भी एपी, घटती चली जाए वो भी एपी, लेकिन इसमें कुछ टर्म्स होते हैं, उनका क्या नाम दिया जाता है, कैसे हम उसे बनाते हैं और किस किस तरीके से हम उन्हें ध्यान रखते हैं, ज़रा वो देखिए। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो सबसे पहले जैसे मान लीजिए कि मैंने कहा दो, दो में अगर हम तीन जोड़ दे तो पाँच, पाँच में तीन जोड़ दे तो आठ, आठ में तीन जोड़ दे तो ग्यारह, ग्यारह में तीन जोड़ दे तो चौदह, इस तरीके से करके मेरे भाई सारे सीरीज यहाँ पर मौजूद रहते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इस दो को हम क्या बोलते हैं, तो ये हमारा फर्स्ट टर्म है, यानी ये हमारा ए है। ये हमारा क्या है, तो फर्स्ट टर्म है, यानी हमारा ए है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो जो इनके बीच में गैप होता है, एपी की सबसे बड़ी खास बात होती है यहाँ पर कि जो दो संख्याओं के बीच में जो गैप होता है ना, वो हमेशा सेम रहता है, वो कभी नहीं बदलता है, ठीक है, वो कभी भी नहीं बदलेगा। अगर यहाँ देखोगे तो यहाँ भी तीन का गैप, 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 तो जो गैप होता है ना उसको कॉमन डिफरेंस बोलते हैं। तो ये ए हो गया, ए का मतलब क्या हो गया मेरे भाई यहाँ पर फर्स्ट टर्म, यानी पहली संख्या यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम डिफरेंस की बात करते हैं डी, इसे कॉमन डिफरेंस कहते हैं, ठीक है। अब ये कॉमन डिफरेंस कैसे निकलता है, तो देखो ये फर्स्ट टर्म है तो ए वन, सेकेंड हो गया तो ए टू, थर्ड हो गया तो ए थ्री, फोर्थ हो गया तो ए फोर, इस तरीके से करके सारे टर्म चलते हैं। तो सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म घटा दो मेरे भाई, सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म घटा दो, या फिर फोर्थ टर्म में से देखो, या थर्ड टर्म में से सेकेंड टर्म घटा दो, ठीक है, समझ में आ गया बात यहाँ पे। या फिर मेरे भाई फोर्थ में से थर्ड घटा दो, यहाँ पर किसी भी संख्या में से किसी को भी घटा दो तो ये तुम्हारा क्या निकल के चला आएगा, तो कॉमन डिफरेंस देगा।
किसी भी दो संख्याओं का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस या इन दोनों का डिफरेंस या इन दोनों का डिफरेंस, सबकी वैल्यू किसके बराबर, तो डी के बराबर, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर इसे हम क्या बोलेंगे, तो इसे हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस यहाँ पे। अब बात आती है यहाँ पर कि कॉमन डिफरेंस की जब हम बात करेंगे तो ये जो कॉमन डिफरेंस होता है ये पूरा का पूरा जो हम सीरीज़ लेकर अनंत तक जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये पूरी सीरीज़ में कहानी क्या होती है, क्या इस सीरीज़ का कहीं पर कोई अंत होता भी है या नहीं होता है? तो बोलोगे हाँ सर अंत तो होता है यहाँ पे, ठीक है, लेकिन वो अंत जो होता है तो उसको हम क्या बोलेंगे? जैसे ये फर्स्ट टर्म हो गया, सेकेंड टर्म हो गया, थर्ड टर्म हो गया, फोर्थ टर्म हो गया, फिफ्थ टर्म हो गया, तो लास्ट में ऐसे करते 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 एक ए एन नाम का कोई टर्म आता है, उसे हम बोलते हैं यहाँ पर एनथ टर्म। उसे हम क्या बोलते हैं, तो एनथ टर्म भी आप कह सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि सर ये जो है इस सीरीज़ का लास्ट टर्म है। यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, तो लास्ट टर्म बोल सकते हैं। अब सबसे पहले एपी की जो संरचना है वो किस प्रकार की गई थी, ज़रा वो देखिए। तो एपी की संरचना कुछ इस प्रकार की गई थी कि जैसे मानो हमें फर्स्ट टर्म लिखना है तो हम ए लिखते हैं, उसके बाद सेकंड टर्म लिखना है तो इसमें हम डी जोड़ देते हैं, थर्ड टर्म लिखना है तो इसमें एक और डी जोड़ देते हैं तो यहाँ पर टू डी हो जाता है। अगला टर्म लिखना है तो ए तो रहता ही रहता है, इसमें एक और डी जोड़ देते हैं तो थ्री डी हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से मेरे भाई करते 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 हम लास्ट तक पहुंचते हैं। तो मेरा यहाँ पर ये कहना है कि जैसे मानो ये आपका पहला टर्म था, ये आपका दूसरा टर्म था, ये आपका तीसरा टर्म था, ये आपका चौथा टर्म था, तो यहाँ पर अगर आपको एनथ टर्म लिखना होगा तो आप कैसे लिखोगे? तो बोलोगे सर टर्म चाहे कोई भी हो, हर किसी के जगह पर ए आया है, ए आया है, ए आया है, ए आया है, तो एनथ टर्म में भी कितना आएगा सर, तो ए आएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए जैसे मानिए दूसरा टर्म है तो इसमें से एक कम डी को घटाया गया है, तीसरा टर्म लिखना है तो इसमें से एक कम करके डी को गुना किया गया है, चौथा टर्म लिखना है तो इसमें से एक कम करके डी को गुना किया गया है, पांचवा लिखना होगा तो उसमें से एक कम करके डी को गुना करेंगे, तो यदि मुझे एनथ लिखना होगा तो एन में से एक कम करके और तब मेरे भाई डी को गुना करेंगे, ये हमारा क्या आ जाएगा, तो एनथ टर्म निकल के आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। क्लियर रहेगा ये बात। तो first term, second term, third term, fourth term, fifth term, इस तरीके से करके यहाँ पे, ठीक। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो एपी में जनरली क्या पढ़ना होता है, तो एपी में एक फर्स्ट टर्म पढ़ना होता है, कॉमन डिफरेंस पढ़ना होता है, एनथ टर्म पढ़ना होता है, और हमें क्या क्या पढ़ना होगा तो वो भी हम समझा देते हैं। तो मेरे भाई जैसे कोई भी आप सीरीज़ लिख रहे होते हैं तो दो बातें सबसे पहले, अगर आपको मान लो कि कोई सीरीज़ दी गई हो, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं पहले आपको कोई भी एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उसके बाद उस सीरीज़ के ऊपर बात करूँगा, ठीक है।
सारी बातों को मेरी बस समझते चलना दोस्त। अभी उसके बाद बहुत शानदार शानदार प्यारे प्यारे क्वेश्चन हमारे पास हम लोग करेंगे। जैसे मान लीजिए दो हो गया, दो में तीन जोड़ दिया तो पाँच हो गया, पाँच में तीन जोड़ दिया तो आठ हो गया, आठ में तीन जोड़ दिया तो ग्यारह हो गया, ग्यारह में तीन जोड़ दिया तो चौदह हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हो जाता है फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म का मतलब ए, ए का मतलब कितना हो जाएगा तो दो हो जाएगा। उसके बाद कॉमन डिफरेंस यहाँ पे, तो डिफरेंस की वैल्यू कितनी, पाँच में से दो घटा दो, जैसे यहाँ पर पाँच में से दो घटा दो तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अगर आपको फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस पता है तो उसके बाद आप यहाँ पर कोई भी टर्म लिख सकते हैं। आप सेकंड लिख सकते हो, आप थर्ड लिख सकते हो, आप फोर्थ लिख सकते हो, आप फिफ्थ लिख सकते हो, आप कोई भी मेरे भाई टर्म लिख सकते हो। जैसे मानो अगर मुझे यहाँ पर क्या लिखना है तो मुझे यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर सपोज करिए मुझे यहाँ पर सेकंड टर्म लिखना है, तो सेकंड टर्म लिखना है तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, a plus n minus one into d हमारा होता है फॉर्मूला, ठीक है। ए के जगह पर कितना होगा तो दो होगा, ठीक है। एन के जगह पर लिखेंगे दो, दो minus one, one into difference हमारा कितने का है तो डिफरेंस हमारा तीन का है, तो बोलेंगे सर दो प्लस तीन यानी कितना हो जाएगा पाँच। और सही महीने में देखोगे तो सेकेंड टर्म तुम्हारा कितना है तो पाँच है मेरे भाई। सेकेंड टर्म हमारा कितना है तो पाँच है। आज ये यहाँ पर <clears throat> अगली बात हम करते हैं, यहाँ पर देखिए थर्ड टर्म के बारे में हम करते हैं। मान लीजिए हमें थर्ड टर्म लिखना है, तो थर्ड टर्म लिखना है तो क्या बोलेंगे, ए प्लस तीन में से एक घटा दो तो टू डी हो जाएगा, ठीक है। ए का मतलब हमारा फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म कितना होगा, दो होगा। फिर यहाँ पर डिफरेंस हमारा कितने का होगा, तीन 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 तीन, डिफरेंस हमारा तीन का होगा, यानी ये हमारा कितना हो जाएगा तो आठ। और देखो तो तीसरा टर्म हमारा कितना है तो मेरे भाई आठ है यहाँ पे, ठीक है। आ जाइए चौथे टर्म के बारे में अगर हम बात करते हैं और चौथे टर्म के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं तो चौथा टर्म हमारा कितना होगा तो ए प्लस चार में से एक कम कर दो तो ए प्लस थ्री डी हो जाएगा। ए की वैल्यू हमारी कितनी है तो ए की वैल्यू हमारी दो है और तीन इंटू डिफरेंस हमारा कितने का होगा, तीन का, तीन का, तीन का, यानी इतना हो जाएगा, यानी हम बोलेंगे तो सर ग्यारह हो जाएगा। और आप देखोगे तो ये ग्यारह ही है। समझ गए। तो यहाँ पर सेकंड टर्म भी लिख दिया, थर्ड टर्म भी लिख दिया, फोर्थ टर्म भी लिख दिया। अब उसके बाद कहानी आती है एक तो नंबर ऑफ टर्म्स की और दूसरा हमारा यहाँ पर हो जाता है सम ऑफ टर्म्स के बारे में, ठीक है, कि सम ऑफ टर्म्स भी हम कैसे लिखेंगे, जब कई सारे पद हो यहाँ पे तो उनका सम भी कैसे निकालेंगे। तो समझो फर्स्ट टर्म लिख दिया, सेकंड टर्म लिख दिया, थर्ड टर्म लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर आता है सम ऑफ टर्म्स के बारे में। सम ऑफ टर्म्स हमारा कैसे होगा और क्या होगा। तो जहाँ पर मैंने आपको ये सारा पॉइंट लिखा हुआ है दोस्त, अब उसी पर अगर मान लीजिए कि हम ये कहें, समझिएगा मेरी बात को लेकर, सम ऑफ टर्म्स के बारे में हम बोलें कि भैया सम ऑफ टर्म्स यहाँ पे, तो सम ऑफ एन टर्म्स का पहले जो फॉर्मूला होता है वो मेरे भाई क्या होता है, तो बोलोगे सम ऑफ एन टर्म्स का जो फॉर्मूला होता है सर वो हमारा होता है n by two into a plus l या ए प्लस ए एन होता है सर, होता है।
और चूंकि मेरे भाई यहाँ पर एन बाई टू इंटू क्या हो जाएगा, ए प्लस ए एन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है a plus n minus one into d हो जाता है। तो इसीलिए हमारा सम ऑफ एन टर्म्स क्या बन जाता है, तो इसीलिए सम ऑफ एन टर्म्स हमारा बन जाता है two a plus n minus one into d, two a plus n minus one into d. यानी या तो हम ये बोल सकते हैं या तो हम ये बोल सकते हैं। समझ में आ गया बात यहाँ पे कि sir sum of n terms को हम ये भी कह सकते हैं और सम ऑफ एन टर्म्स को हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा एक बात, आज की क्लास के एंड के बाद मैं पीछे के भी सारे पीडीएफ और आज के भी सारे पीडीएफ मैं सारा का सारा अपलोड करवा दूंगा टेलीग्राम पे, क्योंकि पीछे के भी काफ़ी सारे पीडीएफ्स आप लोगों के पेंडिंग है। मैंने कहा तो था अपलोड करने को, लेकिन मैं कर नहीं पाया। तो आज मेरे भाई जो है हम पीछे से लेकर अब तक के सारे पीडीएफ जो है वो अपलोड कर देंगे सेशन के बाद में, ठीक है। आइए चलिए, तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो जैसे फर्स्ट टर्म हमारे पास लिखा हुआ है, डिफरेंस हमारे पास लिखा हुआ है, सम ऑफ एन टर्म्स हमारे पास लिखा हुआ है। अगर मान लीजिए कि पहले दो टर्म का हम सम चाहते हैं, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि टू प्लस फाइव हम जोड़ देंगे सेवन लेकर आ जाएंगे, ऐसे नहीं। हम फॉर्मूले से एक बार देखते हैं, तो हम क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे सर देखो फॉर्मूले से अगर लिखोगे तो n by two into a plus l लिखना होगा, ए प्लस क्या लिखना होगा तो एल यहाँ पे, या फिर आप ये कह सकते हो ए प्लस एल, ठीक है। कितने टर्म है तो दो, तो दो डिवाइडेड बाई दो, और उसके बाद यहाँ ए हमारा कितना है, फर्स्ट टर्म कितना है तो दो होगा, और यहाँ लास्ट टर्म कितना होगा तो पाँच होगा, क्योंकि मुझे दो टर्म ही चाहिए तो ये फर्स्ट कहलाएगा और ये लास्ट कहलाएगा, यानी आंसर कितना होगा सात। अगर मान लीजिए मुझे चार टर्म्स का मेरे भाई सम चाहिए, तो चार टर्म्स का सम हम क्या लिखेंगे, तो एन बाई टू, यानी कहने का मतलब फोर बाई टू, और इंटू फर्स्ट टर्म हमारा कितना है तो फर्स्ट टर्म हमारा दो है, और चौथा टर्म हमारा कितना है तो ग्यारह है। तो अगर हम बात करेंगे मेरे भाई तो क्या होगा, ग्यारह और दो तेरह, तेरह का दो गुना छब्बीस, और आप यहाँ जोड़ कर देख लो, ग्यारह आठ उन्नीस और उन्नीस और पाँच चौबीस और दो हमारा छब्बीस यहाँ पे। क्लियर है ये बात? कोई दिक्कत की बात है, कोई परेशानी की बात है तो बताइए। यानी कोई भी अगर समानांतर श्रेणी दी गई हो तो हम उसकी पहली संख्या भी लिख सकते हैं, दूसरी संख्या भी लिख सकते हैं, लगातार की दस संख्या भी लिख सकते हैं, शुरू के दो संख्याओं का योग लिख सकते हैं, शुरू के पांच संख्याओं का योग लिख सकते हैं, मतलब हम सारी बातों को लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए आ जाइए, तो यहाँ पर सीधा सीधा मेरे भाई सवालों पर हम चलते हैं, और ये सारी कहानी और बातें वहीं बोली गई है, तो मुझे लगता है कि उनकी बहुत ज़्यादा कोई आवश्यकता है यहाँ पे, ठीक है। चलो <clears throat> आ जाइए मेरे भाई। सर आपकी यूपी पुलिस एसआई की मैथ्स की बुक कब तक आ जाएगी? प्रीति कुमारी, आ, प्रीति कुमारी दस दिन लगेंगे अभी आने में, अभी थोड़ा वक्त लगेगा क्योंकि रेडी हो गई थी किताब हमारी, लेकिन एक बार और जब क्वालिटी चेकिंग में गई तो मुझे ऐसा लगा कि वहाँ पर काफ़ी सारे सॉल्यूशंस को बदलने की आवश्यकता है और ज़्यादा बेहतर करने की आवश्यकता है। तो ऐसे मतलब बोलते हैं ना मुंह उठा के देने वाली बात, तो हम मुंह उठा के किताब नहीं देते आप लोगों को, लो लो किताब बन गई आके ले लो, ऐसा काम नहीं होता है।
आप लोगों को ही पता है कि जिस किताब पर हम काम करते हैं, हमारी टीम काम करती है, तो वो एक अपने आप में एक मास्टरपीस साबित होती है और बच्चे उसको रेकमेंड करना शुरू करते हैं क्योंकि उन्हें खुद वो चीज़ अच्छा लगता है। ठीक है, तो आप लोग जब इतना प्यार देते हैं तो मेरे लिए वो जिम्मेदारी और बड़ी हो जाती है, और जब बड़ी हो जाती है तो फिर उसके लिए काम भी करना मैं बहुत सोच सोच समझ समझ के काम करता हूँ कि कहीं वो बच्चों के बीच में एक तरीके से गलत वे में ना चली जाए, उनका नुकसान ना हो जाए। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा वक्त लगेगा अभी। ठीक है, आ जाइए, क्लियर है? <laughs> चलो भाई, तो सबसे पहला सवाल आप लोगों से बोला गया है के के किस मान के लिए श्रृंखला दो फिर थ्री प्लस के प्लस सी जो है वो समानांतर श्रेणी में है। बोला गया which one of the following value of K the series are in AP. ये सीरीज हमारी किस में है, तो एपी में है। तो अगर हम बोलेंगे तो दो हो गया, फिर थ्री प्लस हमारा के हो गया, और फिर उसके बाद यहाँ कितना हो गया, तो सिक्स हो गया। एपी में होने का मतलब क्या होता है? एपी में होने का मतलब जैसे इनका जो डिफरेंस है वो इनके डिफरेंस के बराबर हो, या तो ऐसा कह सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि सर अगर ये एपी में है तो बीच वाली जो संख्या है सर इन दोनों का औसत होती है, हम ऐसा भी बोल सकते हैं। ठीक है, हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि सर दो प्लस छः का जो हमारा औसत निकल कर आएगा वो हमारा किसके बराबर में होगा, तो थ्री प्लस के के बराबर में होगा। ये हमारा आठ का आधा चार है और मेरे भाई चार बराबर कितना हो जाएगा, थ्री प्लस के। तो अगर हम घटाएंगे फोर माइनस थ्री तो यहाँ पर वन आ जाएगा, तो के का मान कितना होगा, तो के का मान वन होगा मेरे भाई। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे। चलिए आ जाइए, शुरू में एक और सवाल है, आइए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। फटाफट क्वेश्चंस के आंसर देने हैं आज के क्लास में। देखिए बहुत ही प्यारा माहौल है, आराम से हम लोग दो घंटे पढ़ेंगे। अभी सीजीएल का हमारा कैलेंडर भी आ गया, आप देख सकते हैं एसएससी का कैलेंडर आ चुका है। पूरे 2024 तक में उन्होंने लगभग हर परीक्षा का डेट दे दिया है कि एमटीएस का पेपर कब होगा, फेज़ इलेवन मतलब फेज़ ट्वेल्व अब आएगा उसका पेपर कब होगा। इनफैक्ट सीपीओ का पेपर जो है वो सीजीएल के पहले में है। तो आप लोगों को चीज़ों को हल्के में नहीं लेना है। यही गलती आप लोग हर साल करते हैं, बार बार करते हैं कि कैलेंडर देखकर अपने आप को एक निष्क्रिय मतलब निष्क्रिय अवस्था में लेके चले जाएंगे। कल तक बच्चे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे, लेकिन कैलेंडर के आने के बाद उनकी थोड़ी एक्टिविटी कम हो गई है, एक्टिवनेस कम हो गई है, और ये सोचने लगे अरे ठीक है हमारे पास तो बहुत समय है, आराम से पढ़ाई कर लेंगे। तो मेरे भाई यही सोच सोच के तो पूरा साल निकल जाता है। आखिरी के तीन महीना जब आते हैं, जब पेपर होना शुरू होता है, तो आप लोग भागम भाग शुरू करते हैं। कौन सी वो तीस दिन वाली वीडियो है जिसको देख के सिलेक्शन ले लिया जाए, कौन सी वो पचास दिन वाली वीडियो है जिसको देख के सिलेक्शन ले लिया जाए। तो ऐसा तो कोई फ़ायदा है नहीं ना मेरे भाई यहाँ पे, समझो। तो आप अपने आप को शुरू से जो है यहाँ पर जो है बेहतर करने की कोशिश करो, अपने आप को परफेक्ट बनाने की कोशिश करो, जितने टॉपिक्स उसको अच्छे से पढ़ो और अपने सिलेबस को कवर करो, ठीक है। उस भीड़ का पात्र मत बनो जो एकदम लास्ट में आता है, बस प्री का पेपर देता है और नहीं होता है तो फिर साल भर सोता है, फिर उसके बाद अगली वैकेंसी जब आती है फिर वो फॉर्म आता है, फिर आखिरी के दो महीने पढ़ता है और फिर वो सोता है। आपको उस भीड़ का पात्र नहीं बनना है, आप लोगों को अच्छी तरीके से तैयारी करनी है। जितना बेहतर आप आज प्रिपेयर करोगे ना, उतना बेहतर आज से दस महीने के बाद आप लोगों का प्री का रिजल्ट होगा। और जो तैयारी आप आज कर रहे हो ना सिर्फ आपके प्री में सहायक होगा, बल्कि आपके प्री और मेंस दोनों में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसलिए इस बात को समझिए, अगर कोई आपके लिए कह रहा है तो वो आपके हक के बारे में बात कर रहा है, आपके लिए बात कर रहा है, ठीक है। तो अपनी चीज़ों को समझिए और बेहतर करना अभी से शुरू करिए, अपने आप टाइम वेस्ट मत करिए मेरे भाई, ठीक है। आ जाइए, तो क्वेश्चन में क्या कहा गया है जरा पढ़िए। किसी समानांतर श्रेणी का बीसवां पद इतना है और पहला पद इतना है, समान मतलब जो अंतर है वो हमारा क्या होगा। Twentieth term of A P. तो अगर हम मान लीजिए बीसवें टर्म के बारे में बात करें तो बीसवां टर्म का मतलब ए होगा, और यहाँ पर बीसवें टर्म को हम कैसे लिखेंगे मेरे भाई, तो हम बोलेंगे सर बीसवां टर्म अगर हमें लिखना है तो बीसवां टर्म लिखने के लिए हम यहाँ ए लिखेंगे और इसमें से एक कम कर देंगे तो कितना हो जाएगा, नाइनटीन डी हो जाएगा मेरे भाई। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन में ये भी बोला गया है, ठीक है, तो बीसवां टर्म जो होगा वो हमारा कितना होगा, तो एक सौ एक होगा। तो हम यहाँ पर ऐसे बोलते हैं कि सर बीसवें टर्म की वैल्यू हमारी कितनी दे रखी है, तो एक सौ एक दे रखी है। बीसवें का मतलब क्या होता है, ए प्लस नाइनटीन डी होता है और इसकी वैल्यू कितनी होती है, तो एक सौ एक होती है। सर उसमें पहला टर्म हमारा क्या है, तो पहला टर्म छः है। तो अगर हम बात करते हैं तो बोलेंगे सर छः में हम उन्नीस डी को जोड़ेंगे तो ये वैल्यू हमारी एक सौ एक के बराबर में होगी। यानी अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस डी की वैल्यू जो होगी वो हमारी कितनी होगी, एक सौ एक में से छः गया तो पंचानवे होगी। उन्नीस का मान हमारा कितना हो जाएगा, पाँच, तो डी की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। यही तो सवाल में पूछा था तो हमने आंसर दे दिया फाइव। एकदम आसान लेवल से हम लोग दोस्तों शुरू करने वाले हैं और धीरे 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 करके हम लोग लेवल को बढ़ाएंगे, ठीक है। आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और अगला सवाल देखते हैं। कुल 25 पदों वाली समानांतर श्रेणी का पहला पद क्या है जिसका अंतिम पद हमारा इतना है और सर्व अंतर 12 है। What is the first term of AP series having total 25 terms. कितने टर्म है वहां पे, तो 25 टर्म है, ठीक है, जिसका लास्ट टर्म हमारा 314 है और कॉमन डिफरेंस हमारा इतना है। तो यानी 25 टर्म है तो संख्या कितनी हो गई मेरे भाई, 25 हो जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो लास्ट टर्म जो होगा वो हमारा 314 होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर कॉमन डिफरेंस की बात करते हैं तो कॉमन डिफरेंस हमारा 12 होगा।
बताइए यहाँ पर, तो उसका फर्स्ट टर्म हमसे पूछा गया है, बता सकते हैं आप लोग? बोलेंगे सर इतना आसान सवाल है, आप हमें ये बताओ। ठीक है, लास्ट टर्म के बारे में कहा गया है तो लास्ट टर्म का पूरी दुनिया पूरी कायनात को फॉर्मूला पता होता है, और क्या होता है तो a plus N minus one into D. Sir सब कुछ तो यहीं से मिल जाएगा। आप हमें देखो लास्ट टर्म कितना दिया गया है तो 314, पहला टर्म के बारे में कोई जानकारी नहीं है तो रहने देते हैं। एन माइनस वन तो 25 है, 25 में से एक गया तो 24, 24 इंटू डिफरेंस हमारा कितने का तो 12 का। अगर हम देखेंगे तो बोलेंगे 314 में से घटा देने को कितना, 24 का दो गुना 48 और यहाँ पर 24 एकम 24 और 4 28 मेरे भाई, तो ये हमारा हो जाएगा इसके बराबर में 14 और 12 हमारा हो जाएगा मेरे भाई 26, यानी पहला टर्म कितना हो जाएगा 26, option number B for Baahubali. समझ में आ गया बात, कितना हो जाएगा option number B for Baahubali. बिल्कुल पसंद आए तो वीडियो को लाइक करते रहना है और हर जगह पे शेयर करते रहना है। आ जाइए चलिए क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग दोस्तों देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या बोला गया है। एकदम अभी से तैयारी आप लोग शुरू करिए, हम आप लोगों के साथ हैं, यूट्यूब पर साथ बने हुए हैं, ठीक है, और आपके पेपर तक हम आप लोगों के साथ में, आपके सिलेक्शन तक हम आप लोगों के साथ में हैं। बस जो हम पढ़ा रहे हैं डेली बेसिस पर आपको क्लासेस अटेंड करनी है और बढ़िया तरीके से पढ़ाई करनी है। आइए चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या बोला गया। यदि एक समानांतर श्रेणी श्रृंखला का पांचवा पद सोलह है और नौवां पद हमारा बाईस है तो श्रृंखला का सातवां पद क्या होगा। अक्सर ऐसे सवाल भी पूछे जाते हैं हमारे सामने, तो हमें इनको पढ़ना होता है, समझना होता है अच्छे तरीके से, ठीक है। क्या बोला गया पढ़िए। If the fifth term of A AP is sixteen and ninth term is twenty two, तो अगर हम बात करेंगे पांचवा टर्म जो है वो हमारा सोलह है, तो पांचवा टर्म हमारा सोलह है, तो देखो पांचवा टर्म का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, तो हम बोलेंगे सर देखिए पांचवा टर्म है तो इसका मतलब सीधा सीधा ए प्लस फोर डी लिखेंगे, बात खत्म। तो ए फोर डी का मान हमारा सोलह है और नौवा टर्म हमारा बाईस है, तो नौवा टर्म का मतलब क्या हो गया, उसमें से एक कम यानी एट डी, और ये हमारा कितना हो गया तो बाईस हो गया, ठीक है। <clears throat> तो हमसे सातवां टर्म पूछा है, हमने कहा बताएंगे। कोई भी टर्म बताने के लिए देखो अगर हमसे सातवां टर्म पूछा गया है तो सातवां टर्म जो होता है वो क्या होता है, ए प्लस सिक्स डी होता है। अब भाई इसको तब बताएंगे ना जब ए और डी दोनों का मान पता होगा। यार जब ना ए का मान पता है और ना डी का मान पता है तो कैसे बता सकते हैं बताओ। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले इसमें से इसको माइनस कर दो। देखो तो माइनस करोगे तो ए माइनस ए खत्म, आठ में से चार गया तो कितना आ जाएगा, चार डी आ जाएगा, और बाईस में से सोलह गया तो मेरे भाई कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर छः आ जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे तो डिफरेंस की वैल्यू आपको यहीं से, लेकिन फिफ्थ टर्म जो आ गया वो इतना आ गया, तो ए प्लस फोर डी हमने सही लिखा है। और नाइन्थ टर्म हमारा बाईस है तो ए प्लस हमारा इतना है, कोई दिक्कत नहीं है। आठ में से चार गया चार और बाईस में से सोलह गया तो छः, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर डी की जो वैल्यू है वो वन पॉइंट फाइव है, तो डिफरेंस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो वन पॉइंट फाइव आ जाएगी मेरे भाई। अब डिफरेंस की वैल्यू 1.5 आ गई तो यही डिफरेंस को हम किसी में भी रख देते हैं तो हमारा ए का भी मान निकल के चला आएगा। तो जैसे मानो इसी डिफरेंस को हम इसमें रख देते हैं तो बोलेंगे सर ए हो गया प्लस चार का मेरे भाई डेढ़ गुना, तो फोर इंटू वन पॉइंट फाइव और बराबर हो जाएगा किसके, सोलह के। तो ए का मान कितना होगा, पंद्रह चौके साठ यानी छः होगा, और छः जाकर उधर माइनस करेगा तो ए का मान हमारा दस आ जाएगा। अब जैसा कि मेरे पास ए का भी मान आ चुका है और मेरे पास डी का भी मान आ चुका है, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर ए और डी मेरे भाई दोनों का मान बता सकते हैं। तो सातवां टर्म बताना है तो ए प्लस छः डी का मान, ए का मान हमारा दस है और डी हमारा कितना है वन पॉइंट फाइव, तो बोलेंगे sir six into one point five, ठीक है, पंद्रह इंटू छः नौ, तो यानी दस जमा नौ कितना हो जाएगा उन्नीस। कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है। बी फॉर बजरंग बली नहीं होगा, सी फॉर का होना प्यार, सी फॉर, ठीक है, इसी में सी फॉर का होना प्यार है होगा मेरे भाई, ठीक है। बताइए मेरे भाई क्लियर है? आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे भाई, क्या बोला गया है, एनथ टर्म हमें बताना है। अब ये देखो ये एक एपी दिया गया है और इसका एनथ टर्म हमें बताना है। तो अगर हम इसका एनथ टर्म बताएंगे तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर ये देखिए पहला टर्म है, ये देखिए मेरे भाई दूसरा टर्म है, ये देखिए तीसरा टर्म है। तो अगर हम इस गौर से एपी को देखते हैं तो ये पहला हो जाएगा, ये दूसरा हो जाएगा, ये तीसरा हो जाएगा और न जाने असंख्य हमारी कितनी संख्याएं आएंगी। तो हमें बोला गया एनथ टर्म के बारे में बताने को, तो एनथ टर्म का formula a plus n minus one into d होता है। अगर हम देखेंगे तो ए का मान हमारा कितना है, तो ए का मान हमारा कितना हो गया, तो पाँच हो गया। एन का मतलब पता ही नहीं, तो हम यहाँ पर एन माइनस वन लिखेंगे। और डी का मतलब यहाँ कितना है, डिफरेंस कैसे पता चलता है, जब इसमें से इसको घटा दो, तो यहाँ पर देखो दो में से पाँच को घटा दो, डी की वैल्यू निकालने के लिए आप दो में से पाँच को घटाइए, कितना मिलेगा, माइनस तीन मिलेगा। तो यहाँ कितना लिखेंगे, तो बोलेंगे सर माइनस तीन होगा। तो अगर हम बात करते हैं तो पाँच माइनस तीन को गुना करेंगे माइनस तीन एन और प्लस हमारा हो जाएगा तीन, यानी एट माइनस थ्री एन कितना होगा? एट माइनस थ्री एन कौन सा ऑप्शन होगा? तो option number B for Baahubali. Sir ALP की वैकेंसी कब आएगी बता दीजिए। मेरे भाई ना रेलवे का पता है ना एएलपी का पता है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर कल जो है ट्विटर कैंपेन कर रहे हैं और आप सभी जो है ट्विटर कैंपेन में पार्टिसिपेट ज़रूर करें ताकि रेलवे में वैकेंसी आए और बच्चे जो इतने समय से परेशान हैं उनकी परेशानी ख़त्म हो और बेचारों की तैयारी जो है वो सही रंग लेकर आए यहाँ पे। ठीक है, हाँ जी चलिए, तो यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छः हमसे क्या बोला गया, फटाफट इसका आंसर दीजिए, ट्राई करिए। चलिए आप लोग, क्वेश्चन में बोला गया है what is the eleventh term of the given AP, इसका ग्यारहवां टर्म हमारा कौन सा होगा। तो हम बोलेंगे सर देखो ये पहला टर्म है, ये दूसरा टर्म है, ये तीसरा टर्म है, ये चौथा टर्म है, ये पांचवा टर्म है, तो ये सारे टर्म ही टर्म है हमारे। अब हमें कौन सा पता करना है, तो बोला गया सर ग्यारहवां टर्म। तो देखो ग्यारहवां टर्म का मतलब क्या होता है, यहाँ पर ए प्लस टेन डी होता है। कितना होता है? ए प्लस टेन डी। तो ए का मतलब यहाँ फर्स्ट टर्म कितना है, तो बोलोगे सर दो है, प्लस यहाँ पर टेन इंटू डिफरेंस, यहाँ बढ़ता कितना है चार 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 चार, तो डिफरेंस कितना है चार, तो कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर ये हमारा बयालीस हो जाएगा। सर कितना हो जाएगा बयालीस, कौन सा ऑप्शन है, सी है। बीच बीच में थोड़े से आसान क्वेश्चन भी रखे हैं ताकि आप लोग कमेंट में आंसर दे पाएँ, ठीक है, और फिर थोड़ा थोड़ा हम कर करके लेवल बढ़ाते चलेंगे। आइए चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या बोला गया है, बोला गया है यहाँ पर what will be the tenth term of the AP, यहाँ पर इसका दसवां टर्म क्या होगा। देखो आज के सेशन में कुल मिला के तीस सवाल हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं और अगर ये तीस सवाल कर दिया ना तो आपके सिलेबस में जो एपी का पार्ट है वो खत्म हो जाएगा और उससे बाहर आपकी परीक्षा में कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। विप्लव भाई, ब्यूटी सिंह, आशीष ठाकुर, आलोक बिहारी, अश्विनी हो गए, काफ़ी बच्चे हो गए। तो बस ये आज टारगेट बना लीजिए कि आज के तीस सवाल है बहुत मेरे भाई महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए। आइए बच्चों चलिए इसका आंसर दीजिए। What will be the tenth term of the following AP, इनका दसवां टर्म क्या होगा। तो सेम तरीके से आप बोलेंगे सर देखिए हमें क्या पता करना है, दसवां टर्म। दसवां का मतलब क्या हो जाएगा, ए प्लस नाइन डी हो जाएगा। ए प्लस नाइन डी में ए हमारा क्या होगा, पहला टर्म वो होगा हमारा दो, और डिफरेंस कितना होगा, देखो बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, तो बोलोगे बढ़ रहा है, कितने से, पाँच पाँच पाँच, तो डिफरेंस हमारा पाँच होगा। पैंतालीस और दो हमारा कितना होगा, सैंतालीस is the correct answer, option number D for Devsena, option number D for Devsena. Clear है ये बात, यहाँ कोई दिक्कत की बात है, कोई परेशानी की बात है? चलिए आ जाइए अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या बोला गया है, बोला गया in a certain AP five time of fifth term is equal to eight term the eight term, find its thirteen term. ये मेरे भाई थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, और कोई बात हमें नहीं पूछा गया। ये थोड़ा सा ट्रिकी है और थोड़ा सा मेरे भाई ध्यान देना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोला गया है, कौन सा टर्म पता करने को, तेरहवा। अब तेरहवा का मतलब यहाँ पर क्या होता है पता है? तेरहवा का मतलब हो गया ए प्लस बारह डी। आपको इस ए प्लस बारह डी का मान हमें बताना है कि भाई इसकी वैल्यू कितनी होगी। हमने कहा ठीक है हम इसकी मान बताएंगे, लेकिन इसके पहले जो दिया गया है हम उसको तो देख लें कि इसके पहले क्या दिया गया है। तो हमने कहा पाँच गुना मेरे भाई, देखो पाँच गुना कौन से वाले टर्म का, पांचवा टर्म का, पांचवें टर्म का पाँच गुना बराबर होगा आठवें टर्म के मेरे भाई कितने के, तो आठ गुने के, ठीक है। तो पांचवें टर्म का पाँच गुना बराबर होगा आठवें टर्म के आठ गुने के, तो यानी फाइव इंटू पांचवा टर्म हमारा कितना है, तो पांचवा टर्म हमारा है ए प्लस फोर डी, ठीक है। मैं दोबारा से रिपीट करता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे <clears throat> पांचवा टर्म हमारा कितना होगा, तो बोलेंगे sir A plus four D होगा, और आठवां टर्म हमारा कितना होगा, तो बोलेंगे सर ये ए प्लस सेवन डी होगा यहाँ पे सर, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ? चलो आ जाओ। तो अगर हम बात करते हैं तो बोलेंगे सर ये फाइव ए और प्लस यहाँ पर कितना है, तो ट्वेंटी डी है सर, और ये हमारा एट ए है और प्लस हमारा कितना है, तो अट्ठाईस डी है सर, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे सर देखो आठ है, आठ में से पाँच घटा दो तो तीन निकल के आ जाएगा, और अट्ठाईस में से बीस घटा दो तो एट डी निकल के चला आएगा सर। कितना निकल के चला आएगा सर, तो एट डी निकल के चला, एक सेकेंड यहाँ पे सॉरी आठ हो गया और यहाँ पर फिफ्टी सिक्स होगा, ठीक है, फिफ्टी सिक्स डी होगा हमारा यहाँ पे। तो बोलेंगे सर आठ में से पाँच चला गया तो तीन आ जाएगा, और यहाँ पर छप्पन में से मेरे भाई ये चला गया तो छत्तीस डी आ जाएगा, और यहाँ कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। क्लियर है ये बात? यहाँ पे यहाँ कितना हो जाएगा, ज़ीरो। अब अगर आप देखोगे इसमें से तीन कॉमन ले लो, तो तीन कॉमन ले लोगे तो कितना बोलोगे, ए प्लस बारह डी, और ये बराबर हो जाएगा हमारे किसके, तो ज़ीरो के। अगर हम तीन को यहाँ लेके चले जाएं तो कोई बात होगी मेरे भाई, नहीं होगी। तो यहाँ बोलोगे सर ये ज़ीरो अपॉन थ्री जो कि लेटर ऑन जीरो आ जाएगा। तो ए प्लस बारह डी का मान ज़ीरो आ गया और हमें ए प्लस बारह डी का ही मान बताना था, यानी कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर ए है। एक बच्चा कहता है कि रेलवे के ट्विटर कैंपेन के लिए सर प्लीज़ आप एक वीडियो बनाइए बिहार वालों के लिए। तो शायद आपको बच्चे नहीं पता है, आज सुबह आठ बजे सबसे पहले हमारी ही वीडियो आई है यूट्यूब पे, ठीक है, सबसे पहले हमारी ही वीडियो आई है। आप हमारे चैनल पर जाइए और जाकर हमारी वीडियो को देखिए, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आ जाइए। तो क्वेश्चन में क्या बोला गया, पांचवें टर्म का पाँच गुना और आठवें टर्म का आठ गुना बराबर है। तो यहाँ से हमें पता चला कि ये प्लस बारह डी का मान जो है वो कितना है, शून्य के बराबर है, यानी बारहवां टर्म हमारा कितना होगा, तो ज़ीरो होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए क्या बोला गया है, how many terms are there in the AP. कोई भी श्रृंखला है अगर मेरे भाई, कोई भी समानांतर श्रेणी है अगर, उसमें कितनी टर्म होते हैं ये बताओ। तो मैं आपको उसके लिए बताता हूँ। देखो जैसे मानो हम क्या करते हैं, कोई भी एपी लिखते हैं, कोई भी एक सीरीज लिखते हैं यहाँ पे। जैसे पहला टर्म हमारा ए हो गया, दूसरा टर्म हमारा ए प्लस डी हो गया, और तीसरा टर्म हमारा ए प्लस टू डी हो गया, और ऐसे कर कर के कर कर के लास्ट में हम ए एन तक जाते हैं, जहाँ पर हम ये भी लिखते हैं कि ए एन जो होगा वो बराबर होगा A plus N minus one into D के। ये होता है कि नहीं होता है? तो बोलोगे हाँ सर ये होता है। तो यहीं से आपका नंबर ऑफ टर्म भी पता चलेगा। कैसे देखो, बड़े प्यार से समझना। ये हमारा ए एन यहीं रहेगा, वो डी देखो ये ए जो है प्लस में है तो उसे इधर लेकर आओगे तो ये माइनस में हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे भाई? तो माइनस में, और ये बराबर होगा एन माइनस वन इंटू कितने के? तो डी के। अब अगर हम बात करते हैं तो वो डी को ले जाकर इधर भाग कर दीजिए, तो हम क्या बोलेंगे ए एन माइनस ए और डिवाइडेड बाई डी, और ये बराबर होगा किसके? तो एन माइनस वन के बराबर होगा। अब एक छोटा सा काम और कर दो, वो माइनस वन को भी इधर लेके चले आओ, तो क्या बोलोगे A N minus one divided by D, और ये हो जाएगा प्लस वन यहाँ पे, और ये बराबर होगा किसके? तो एन के। यानी आज के बाद हमें इतना समझ में आ गया है, और हमें क्या समझ में आ गया है कि सर अगर कभी भी नंबर ऑफ टर्म्स कोई भी सीरीज में निकालना होगा एपी में, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आखिरी संख्या में से पहली संख्या को घटा दो और उनके डिफरेंस से भाग कर दो और उसमें एक जोड़ दो। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो जैसे देखिए ये हमारी पहली संख्या, ये हमारी दूसरी हो गई, ये हमारी तीसरी हो गई और ये हमारी आखिरी हो गई। तो अगर हमें नंबर ऑफ टर्म्स निकालने हैं तो यहाँ पर आखिरी में से क्या करेंगे, पहली को माइनस कर देंगे, डिवाइड कर देंगे डिफरेंस से और जोड़ देंगे यहाँ पर एक में। जोड़ देंगे मेरे भाई क्या, तो एक में। तो नंबर ऑफ टर्म्स की अगर हम बात करते हैं, आखिरी हमारी कितनी है तो 407 है, पहली उसमें से माइनस करेंगे, तीन माइनस करेंगे, डिफरेंस कितने कितने का है तो चार चार का है तो चार हो जाएगा, प्लस हमारा वन हो जाएगा। यहाँ पे 407 में से तीन घटा दोगे तो 404, 404 बट्टे में चार और प्लस हमारा एक, ये काटोगे तो मुन्ना 101 आएगा और 101 में एक जोड़ोगे तो 102 निकल के चला आएगा। यानी कितनी तुम्हारे नंबर ऑफ टर्म्स होंगे तो दो नंबर ऑफ टर्म्स होंगे। ठीक है, कितने टर्म हो जाएंगे मेरे भाई तो दो नंबर ऑफ टर्म हो जाएंगे, 102 मतलब। बहुत शानदार अभिषेक, रुचि यादव, सरोज, ठीक है, बहुत शानदार बच्चों, वेरी गुड। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दसवां क्वेश्चन यहाँ पर हमारे सामने है, क्या बोला गया है, कहा गया समानांतर श्रेणी के लिए टीएन ज्ञात करिए, मतलब nth term ज्ञात करिए, जहां पर तीसरा टर्म दे दिया गया है और सत्रहवां टर्म दे दिया गया है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, तीसरा टर्म हमारा कितना है बता दो। तो बोलोगे सर तीसरा टर्म हमारा ए प्लस टू डी होता है और ए प्लस टू डी का मान हमारा कितना होता है तो ये है हमारा बाईस। सत्रहवां टर्म का मतलब क्या हो गया तो ए प्लस सोलह डी हो गया और ये हमारा कितना है तो बोलेंगे सर माइनस बीस। ठीक है भाई, अब हम क्या करेंगे तो माइनस करेंगे। हम क्या करेंगे मेरे भाई तो माइनस करेंगे यहाँ से। तो हमने कहा ठीक है सर माइनस करते हैं। देखिए तो माइनस करेंगे तो यहाँ पर ये माइनस माइनस प्लस, ठीक है, ए और माइनस ए हमारा खत्म हो जाएगा, दो डी में से माइनस सोलह डी कर देंगे तो माइनस का फोर्टीन डी हो जाएगा। ठीक है, और बाईस और बीस हमारा कितना हो जाएगा तो बयालीस हो जाएगा, क्योंकि भाई ये प्लस हो रखा है, चौदह से अगर काटोगे तो तीन बार में, यानी कुल मिला के डी का जो मान है वो माइनस थ्री आ जाएगा। डी का मान कितना आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा। अब यही डी के मान को इनमें से किसी एक में रख दो तो तुम्हारा ए का भी मान निकल जाएगा। तो जैसे मानो यहाँ पर इसी इक्वेशन में क्या करो, डी का ये मान रख दो तो क्या निकल के आ जाएगा, तो ए हो जाएगा। डी का मान माइनस तीन है तो माइनस तीन का दोगुना कितना हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा, और ये बराबर होगा बाईस के। ए की वैल्यू कितनी होगी तो छः यहाँ जोड़ देंगे तो कितना होगा अट्ठाईस, यानी हमारा ये ए का मान हो जाएगा। ठीक है, अब मेरे पास डी का भी मान मौजूद है, अब मेरे पास ए का भी मान मौजूद है। क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया, एनथ टर्म बोला गया, तो एनथ टर्म हमारा क्या होगा, तो a plus n minus one into d होगा। ठीक है, तो ए का मान हमारा कितना होगा यहाँ पर, तो 28 प्लस यहाँ पर n minus one into यहाँ डी होगा, और डी की वैल्यू कितनी होगी तो माइनस तीन होगा। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो कितना हो जाएगा, तो इकतीस माइनस तीन एन होगा, जो कि हमारा करेक्ट आंसर है। तो कितना होगा इकतीस माइनस तीन एन, कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर सी मेरे भाई। सर रेलवे के लिए कुछ बोलिए। अरे भाई कैसे कैसे बोले, तुम बताओ ना एक बात, तुम लोग वीडियो शेयर किया रेलवे का, खाली हमसे बोलता है बोलने को, ये बताओ हैं सारे के सारे सेल्फिश हो रखे हो। विवेक यादव सुबह उठ के देखे चैनल पर कि वीडियो बनाए हैं कि नहीं बनाए हैं, उसको शेयर भी किया जाना चाहिए कि नहीं किया जाना चाहिए। ऐसे तो करोड़ों की संख्या में फॉर्म भरे जाते हैं, उसके ऊपर से फिर आप लोग आके विनम्र निवेदन करते हैं किसी टीचर से कि सर वीडियो बना दीजिए हमारे लिए, जहां पर उस टीचर का उसमें कोई फ़ायदा नहीं होता है, बस वो बच्चों के हित के लिए बनाता है। और उसके बाद क्या आप लोगों ने उस वीडियो को शेयर किया, कितने बच्चों ने अपने अपने स्टेटस पर शेयर किया? आप जब अपने के लिए ही जागरूक नहीं है तो कोई आपके लिए क्या जागरूक रहेगा मेरे भाई, ये बताना। अब देखो मैं जो है अभी आप लोग कैंपेन अभी समझो, ठीक है, आप में से बहुत सारे बच्चे हैं, अगर आज रेलवे की वैकेंसी आ गई ना, सारे भरोगे, सारे फॉर्म भरोगे, जबरदस्ती का कंपटीशन बढ़ाओगे। मैं बोल रहा हूँ ये बात, जिसको बोलते हैं ना जबरदस्ती का कंपटीशन बढ़ाना। अगर कोई सीजल की भी तैयारी कर रहा है ना, वो भी पक्का रेलवे का फॉर्म भरेगा, ठीक है, काहे भैया वैकेंसी आई है। लेकिन वैकेंसी जब नहीं आई है उस केस में यहाँ पर कोई सरकार से पूछेगा भी नहीं कि क्यों वैकेंसी दे रहे हो क्यों नहीं दे रहे हो। बारह घंटा पहले वीडियो अपलोड किया, छियासठ हजार व्यू है, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। क्या इतने ही बच्चे रेलवे की तैयारी करने वाले थे? सिक्सटी सिक्स थाउजेंड बच्चे ही यहाँ पर थे। फॉर्म भरते समय एक करोड़ से दो करोड़ फॉर्म भर दिए जाते हैं एनटीपीसी और ग्रुप डी के मिला के, और जब बात कैंपेन करने की आती है तो मात्र इतने बच्चे वीडियो को देख रहे हैं, और वो भी हमारे अपने चैनल के जहाँ पे रेलवे के कम बच्चे हैं। कल ट्विटर कैंपेन में ही आप लोगों की हालत दिख जाएगी। बताइए, आप लोग जब अपने लिए ही जागरूक नहीं है तो क्या जरूरत है कहीं पे जाके भीख मांगने की कि सर ये कर दीजिए, वो कर दीजिए, वो कर दीजिए। पहले आप तो अपने आप को थोड़ा सा सक्षम बनाइए।
आप जब एक दूसरे का ही सपोर्ट नहीं कर सकते हैं तो कहाँ से काम चलेगा? कोई टीचर इसके ऊपर बात तब करेगा ना जब वाकई में आप उस टीचर की वीडियो को प्रमोट करोगे, एक तरीके से शेयर करोगे। मेरी छोड़ो यार, मेरे को तो जरूरत ही नहीं है, आप किसी और की बात कर लो। आप लोग आपस में ही कैंपेन कर लो। ट्विटर जाकर को टीचर कितना कैंपेन कर लेगा? मैं अपने ट्विटर अकाउंट से कितने ट्वीट आप लोगों के फेवर में कर लूंगा ये बताइए? एक, बीस, सौ, दो सौ, हजार, सुबह से लेकर शाम तक मोबाइल पे मैं ट्वीट करता रहूंगा आप लोगों के लिए, बस। उससे क्या होगा ये बताओ भाई? मैटर तो सरकार को तब सुनाई देगा ना जब आप लोग ट्वीट करना शुरू करोगे, जब आपके अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट जाएंगे गवर्नमेंट को लेके, तब उनको दिखेगा लाखों की संख्या में बच्चे ट्वीट कर रहे हैं। सिर्फ आप लोगों में से कुछ बच्चों की एक्सपेक्टेशन होती है हमारे टीचर हमारे लिए ये कर दें, हमारे लिए वो कर दें, बट हम अपने लिए कुछ ना करें, बस ये बात है। कैसे कैसे काम चलेगा भाई बताओ? नहीं आई वैकेंसी तो तुम भी कूदो उतने ही जंग में, तुम्हारे अंदर कहाँ उतना जोश दिख रहा है। हर चीज दूसरों से एक्सपेक्टेशन मत करें, कई बार अपने आप पर भी देखें कि आप क्या कर रहे हैं। हम टीचर्स का काम था, हमने एक कम्युनिटी बनाई, उसमें आपस में शेयर किया, हाँ ये टैग जो है वायरल करना है, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उसका आपका आ जाता है, आप उसमें कितना पार्टिसिपेट करोगे। आपका मुद्दा है सर, आप उठिए, आप सामने आइए, आप नहीं आएंगे तो हम एक दो बार कैंपेन चलाएंगे, बंद कर देंगे, उसके बाद बात खत्म। ठीक है, अपना जैसे पढ़ा रहे हैं वैसे चलता रहेगा क्लास। अनिश्चित काल के लिए आप लोगों की वैकेंसी गई, अब आप लोग समझिए। वीडियो बनाया, शेयर करना था, एक दूसरे तक पहुंचाना था, लोगों के अंदर में गर्मजोशी रखनी थी। कल सुबह ताबड़तोड़ ट्वीट करने थे, ट्विटर को फॉलो करके जो है कैंपेन को, हैशटैग को और सर्कुलेट करना था, कुछ भी नहीं किया आप लोगों ने, और फिर एक्सपेक्ट करते हैं टीचर आपके लिए सब कुछ करेगा। आइए, तो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक एपी में यदि दूसरा टर्म, पांचवा टर्म और ये हमारा दस है, और उसके बाद यहाँ पर जो है ये भी एक इक्वेशन है कि दूसरा टर्म प्लस नौवां टर्म सत्रह के बराबर है, तो बीसवां टर्म हमें पता करना है। मैंने कहा बहुत आसान है सर, समझो इस बात को लेकर आप यहाँ पे। तो सेकंड टर्म की बात करते हैं, तो सेकंड टर्म हमारा क्या हो जाएगा, ए प्लस डी हो जाएगा। उसके बाद पांचवा टर्म हमारा कितना हो जाएगा, तो ए प्लस फोर डी हो जाएगा। और उसके बाद उसमें से घटाया गया है तीसरे वाले टर्म को, तो तीसरा वाला टर्म बच्चा हमारा कितना होता है मेरे भाई बताना ज़रा। तो बोलोगे सर ये ए प्लस टू डी होता है। कितना होता है, A plus two D. But चूंकि सर माइनस किया गया है ना, तो हम यहाँ पर minus A minus two D लिखेंगे। क्या लिखेंगे, तो माइनस ए और माइनस कितना लिखेंगे, टू डी लिखेंगे। और ये बराबर होगा हमारे किसके लिए, दस के लिए। ए से हमारा ए खत्म, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं तो यहाँ पर हम ए लेकर आते हैं, चार और एक पाँच, पाँच में से दो चला गया तो तीन डी, तो ए प्लस तीन डी का मान हमारा कितना है, तो दस हो गया, ठीक है। ये हमारा वैल्यू निकल कर आ गया, ये हमारा पहला पार्ट हो गया। अब दूसरे पार्ट की बात हम करते हैं, दूसरा पार्ट हमारा क्या है, सेकंड टर्म और नाइन्थ टर्म यहाँ पे। तो सेकंड टर्म हमारा हो जाएगा ए प्लस डी, और नाइन्थ टर्म की अगर हम बात करते हैं तो ए प्लस एट डी हो जाएगा।
और ये हमारा किसके बराबर होगा बताना, तो सत्रह के बराबर। यानी यहाँ से अगर हम इक्वेशन लेकर आएंगे तो हम यहाँ से ए प्लस ए हम कितना लेकर आएंगे, तो बोलेंगे सर हमें टू ए मिल गया और हम डी प्लस एट कितना लेकर आएंगे तो नाइन डी मिल गया सर, और ये बराबर होगा किसके, तो सत्रह के। देखो कभी भी आपको कोई भी टर्म पता करना हो तो जाहिर सी बात है आपको जैसे बीसवां टर्म पता करना है तो फर्स्ट टर्म भी चाहिए, कॉमन डिफरेंस भी चाहिए। तो पहले वाले इक्वेशन से ये मान पता हो गया, दूसरे वाले से ये पता हो गया। अब मेरे भाई यहाँ पर क्या करोगे, तो अब यहाँ पर जो है ए और डी की वैल्यू निकालोगे। तो एक काम करो, यहाँ पर पहले क्या कर दो, दो गुना कर दो और दो गुना करके इसको घटा दो, माइनस माइनस माइनस, ठीक है। तो टू ए में से टू ए चला गया तो जीरो हो जाएगा। उसके बाद सिक्स डी, दो इंटू तीन छः डी, और छः में से नौ घटा देंगे तो माइनस का तीन डी हो जाएगा, ठीक है। दो इंटू दस मेरे भाई बीस घटा देंगे, बीस में से सत्रह हमारा तीन चला जाएगा। इसे हम खत्म करेंगे तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन। अब डी की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी तो जब इसी डी के मान को अगर हम इसके अंदर में रखेंगे तो हमें किसका मान पता चल जाएगा, ए का भी। तो हम एक काम करते हैं, डी की वैल्यू माइनस वन दी गई है तो हम यहाँ पर इसी डी को इसमें रख भी देते हैं। तो बोलेंगे सर देखो हमें पता है कि ए प्लस थ्री डी का जो मान है वो हमारा किसके बराबर में है, दस के बराबर में है, और डी का मान हमारा माइनस वन है। तो हम बोलेंगे सर ए माइनस थ्री बराबर कितना, दस के, तो ए का मान कितना हो जाएगा, तेरह। क्योंकि देखो माइनस वन को थ्री से गुना करने पे माइनस थ्री, तो ए का मान कितना निकल गया मेरे भाई, तेरह। यहाँ पे आपके पास कॉमन डिफरेंस आ गया, आपके पास फर्स्ट टर्म आ गया। अब आप आराम से यहाँ पर जो है कोई भी टर्म निकाल सकते हो। आपको कौन सा टर्म चाहिए ये बताइए, बीसवां टर्म चाहिए तो बीसवां टर्म चाहिए तो आप यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे sir A plus nineteen D. क्या बोलेंगे, A plus nineteen D. A हमारा कितना है तेरह और डी हमारा नौ इंटू माइनस एक यानी माइनस उन्नीस, तो कितना हो जाएगा भाई, माइनस छः हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, तो option number B for Baahubali. अगर ऐसा होता इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कि जैसे मानो तीन ऑप्शन जो होते प्लस में होते और एक ही ऑप्शन हमारा माइनस में होता, तो जिस तरीके से हमारा डिफरेंस है और टर्म की बात की गई है तो वो संख्या हमारी माइनस में ही आती। ठीक है, क्लियर है भाई। चलिए वीडियो को लाइक करते रहिएगा एक बार आप लोग। बताइए इस सवाल का उत्तर दीजिए जल्दी से फटाफट। बारहवां क्वेश्चन हमसे क्या बोला गया है बताइए। अगर पीएथ टर्म किसी एपी का क्यू है और क्यूएथ टर्म जो है वो पी है तो उसका आर टर्म क्या होगा। ये क्वेश्चन आपके आर एस अग्रवाल का है और साथ में कैट में भी एक बार पूछा गया है और ये क्वेश्चन बच्चों को काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज करता है। ठीक है, वो बेचारे बड़ा कंफ्यूज सा रहते हैं यार कैसे बनाए क्या बनाए, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। पीएथ टर्म की बात बोली है, देखो पीएथ टर्म, तो पीएथ टर्म का मतलब जैसे एनथ टर्म होता है तो एन में से एक घटाते हैं, तो पीएथ टर्म होगा तो पी में से एक घटाएंगे, तो ये हमारा मेरे भाई पीएथ टर्म होगा और ये किसके बराबर होगा, तो क्यू के बराबर होगा।
उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया, इसको अगर हम लोग तोड़ के लिखना चाहें तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि सर ये हमारा हो जाएगा ए, फिर हमारा हो जाएगा सर पी डी, फिर हमारा हो जाएगा माइनस का डी और ये बराबर हो जाएगा क्यू के। अब बोला गया क्यूथ टर्म जो है वो हमारा पी है, क्यूथ टर्म जो है वो हमारा पी है, तो पीएथ टर्म के लिए पी माइनस वन, तो क्यूथ टर्म के लिए Q minus one into D, और ये बराबर होगा किसके, तो पी के, ये बराबर होगा किसके, तो पी के। तो अगर हम देखते हैं तो बोलेंगे ए प्लस, ठीक है, क्यू इंटू डी हमारा क्या हो जाएगा, तो क्यू डी हो जाएगा, और माइनस हमारा कितना हो जाएगा, डी बराबर हो जाएगा हमारे पी के। अब माइनस करो ज़रा, इसमें से इसको माइनस करोगे ख़त्म, क्यू डी में से पी डी माइनस करोगे तो क्या हो जाएगा, बोलोगे सर क्यू डी और माइनस हो जाएगा पी डी यहाँ पे। या ऐसे कह सकते हैं आप लोग सर ऐसे माइनस ना करके हम लोग सबसे बढ़िया माइनस का चिन्ह लगा लेते हैं, माइनस माइनस प्लस और माइनस। इससे क्या रहता है, थोड़ा समझाना आप लोगों के लिए आसान हो जाता है मेरे लिए। तो ये हमारा पूरा का पूरा नाश हो जाएगा, ख़त्म। पी डी में से क्यू डी हमारा माइनस हो जाएगा, तो हम ऐसे लिखेंगे P D minus Q D मेरे भाई, ठीक है। प्लस डी से देखो ये माइनस डी और प्लस डी हमारा ख़त्म हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा क्यू माइनस पी यहाँ पे, ठीक है। अब आप लोग मुझे बताओ यहाँ पर आपको कॉमन क्या दिख रहा है, तो बोलोगे सर मुझे डी कॉमन दिख रहा है। तो अगर हम डी यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ बोलेंगे पी माइनस क्यू हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये हमारा पी माइनस क्यू हो गया यहाँ पे, ठीक है। इसको इससे काट देंगे तो यहाँ पर डी का मान कितना होगा, तो माइनस वन हो जाएगा। डिफरेंस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पर डी का मान कितना होगा, तो माइनस वन होगा मेरे भाई, यहाँ पे क्लियर है। अब डी का मान हमारे पास माइनस वन होगा ना, तो यहाँ पर डी का मान अगर माइनस वन होगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो है डी का मान हमारा कितना होगा, माइनस वन। अब हमारा डी का मान अगर माइनस वन होगा ना, तो ये डी का मान अगर माइनस वन होगा तो हम क्या करेंगे, इसमें किसी में भी एक रख देंगे ताकि हमें ए का मान पता चल जाए। क्योंकि यार कोई भी सीरीज होती है ना, तो कोई भी सीरीज होती है तो हमें या तो ए निकालना होता है और डी निकालना होता है, यही दो बातों पर हमारा सब टिका होता है। तो जैसे अगर हम बात करते हैं डी की वैल्यू हमारा माइनस वन है, अब यही डी के मान को हम इसमें रख देंगे तो हमारा ए का मान निकल के चला आएगा, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखो ज़रा, तो क्या बोलोगे सर, ए हो गया प्लस यहाँ पर p minus one हो गया, ठीक है, या इसमें रख दीजिए या उसमें रख दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो p minus one हो गया इंटू माइनस वन और बराबर हो जाएगा किसके, तो q के। क्लियर है ये बात, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है, कोई परेशानी की बात है, तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, a हो जाएगा, p को माइनस वन से गुना करेंगे माइनस पी हो जाएगा, यहाँ पर हमारा प्लस वन हो जाएगा और ये बराबर हो जाएगा q के, ठीक है। क्या?
आज हमारे यूट्यूब चैनल के साथ लग रहा है कोई छेड़छाड़ कर रहा है और मैं इसका जीता जागता सबूत आप लोगों को दिखा रहा हूँ अभी यूट्यूब पे। ठीक है, अभी यूट्यूब पर देखते चलो, अचानक से 1200 से 200 लोग पे आ गए, फिर 200 से फिर 1100 पे चले गए, फिर 1100 से 300 पे आ गए और तब से मैं टीम को ही कह रहा हूँ कि वीडियो बनाने को यहाँ पे। ठीक है, अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसा हैक किया जा रहा है या कुछ हो रहा है, क्या हो रहा है। देखिए 318 हो चुका है लाइव वॉचिंग, अचानक से 1000 से 318 और सारे बच्चे अभी लाइव हैं, कमेंट दे रहे हैं और फिर देखो 1000 पे आ गया है। बहुत शानदार भैया यूट्यूब, बहुत शानदार आप काम कर रहे हैं। और मुझे लग रहा था जब से मैं पढ़ा रहा हूँ तब से मुझे लग रहा है कि आज के सेशन में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। ठीक है, बट मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, क्या पता कुछ और हो, बट बहुत गड़बड़ कहानी चल रही है। अभी देखते चलो, आप लोगों को यूट्यूब का मैजिक दिखाता हूँ मैं। देखिए यहाँ पे सामने कितना दिखा रहा है, 380 वॉचिंग नाउ. ठीक है, और फिर अभी देखो विद इन सेकेंड्स में बदलेगा कितना, 1085। ऐसे कभी भी यूट्यूब पे नहीं बदलता है भाई, कोई सेशन को हैक कर रहा है पक्का। 1096 ऐसे नहीं होता है, 300 का 1000 नहीं होता कभी भी। ठीक है, 300 मेरे भाई 1000 है तो 1000 से 900, 800, 700 ऐसे करके आता है, या 1000 से 1500, 2000 जाता है। ये देखो 527। <laughs> देखते रहिए आप लोग, कभी भी किसी के भी चैनल पे आप क्लास अटेंड करेंगे ना यूट्यूब पे ऑनलाइन, कभी भी ऐसा आपको देखने को नहीं मिलेगा जो तमाशा अभी यहाँ देखने को मिल रहा है। ठीक है, क्या ग्लिच हो सकता है ये है? नहीं, नेटवर्क हमारे एंड से तो सही है, बफरिंग होता तो बच्चा थोड़ी बढ़ता वापस। इंक्रीज 640, ये बताओ 1139, ऐसा नहीं होता है। चलो भी क्लास पूरा किया जाए, बाद में इसका हिसाब किताब देखा जाएगा। आइए चलिए हम लोग पढ़ते हैं। ठीक है। <laughs> ऐसे ही एक रात हुआ था और उसके बाद हमारा rankers Gurukul YouTube channel hack हो गया था। उस रात भी मैं पढ़ा रहा था, मुझे आज भी याद है। और ऐसे ही हमारे लाइव वॉचिंग के साथ डिस्टर्बेंस हो रही थी और रात भर में पूरा चैनल से वीडियो गायब हो गया और बिटकॉइन का ऐड आने लगा और पता नहीं क्या क्या होने लगा। फिर बहुत मामला गड़बड़ हो गया था, पूरी रात हम लोग परेशान थे, तब जाके चैनल रिकवर कर पाए थे। देखते हैं अभी क्लास के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा, फिलहाल अभी देखेंगे यहाँ पे। ठीक है, डी का मान हमारा माइनस वन है। अगर डी का मान हमारा माइनस वन है तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ फर्स्ट टर्म का मान हम कैसे निकालेंगे, तो हम बोलेंगे सर क्यू हो गया, माइनस पी को उधर ले जाएंगे तो प्लस पी हो जाएगा और ये हमारा ले जाएंगे तो माइनस वन हो जाएगा। तो ये हमारा क्या होगा, तो फर्स्ट टर्म। यानी आज मेरे पास डी है, आज मेरे पास ए है, तुम्हारे पास क्या है ये बताओ। <laughs> तो हमने कहा सर देखिए हमें आर टर्म निकालना है, तो आर टर्म निकालना है तो क्या बोलेंगे, a plus R minus one into D, a plus R minus one into D. तो ए हमारा क्या हो गया, तो ए की जगह पर हम ये लिखेंगे sir Q plus P minus one, ठीक है, और उसके बाद d का मतलब माइनस वन है तो माइनस वन को r से गुना करूंगा तो माइनस are, और माइनस वन को माइनस वन से गुना करूंगा तो प्लस वन, ये हमारा खत्म हो जाएगा। तो उत्तर हमारा होगा p plus Q minus R. कौन सा ऑप्शन है भाई बताना, तो बोलोगे p plus Q minus R, option number D, D for Devsena. ठीक है, तो समझ में आ गया। यानी कोई भी टर्म, जैसे अभी आपने देखा था पीछे सातवां टर्म और उन्नीसवां टर्म दिया है, तो हमने ए की भी वैल्यू निकाली और डी की भी वैल्यू निकाली, और तब उसके बाद जो भी टर्म हमें बोला गया था हमने उसकी वैल्यू पता की। ठीक है, उसी तरीके से मेरे भाई यहाँ पर क्या दिया गया है, तो पीएथ टर्म दिया गया है और क्यूएथ टर्म दिया गया है। तो पीएथ टर्म से यहाँ वैल्यू निकाली है ए की और क्यूएथ टर्म से डी की वैल्यू निकाल के, और तब उसके बाद यहाँ पर जो है आर टर्म में हमने पुट कर दिया है। ठीक है, ठीक है, आ जाइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए। अब नोट नंबर थ्री क्या है। नोट नंबर थ्री मेरे भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ, समझिएगा सीखिएगा। यहाँ पे क्या बोला गया है, common term of two AP with common differences D one and D two are also in AP with common differences इतना। कहने का मतलब यहाँ पर हम क्या कहना चाहते हैं, मैंने कहा कि यार एक एपी अलग ही कहानी चल रहा है और दूसरा एपी में अलग ही कहानी चल रहा है, और मुझे यहाँ क्या निकालना है, तो मुझे यहाँ पर इनका कॉमन टर्म निकालना है। ठीक है, या एक तरीके से जैसे अब ये देखो, एक ये एक अलग ही श्रृंखला है, यहाँ पर तीन में चार जोड़ देखो तीन हो गया, तीन में चार जोड़ेंगे सात आएगा, सात में चार जोड़ेंगे ग्यारह, ग्यारह में चार जोड़ेंगे पंद्रह, पंद्रह में चार जोड़ेंगे उन्नीस, ये एक अलग सीरीज है। दूसरे सीरीज में पाँच जोड़ेंगे, एक में पाँच जोड़ेंगे छः, छः में पाँच जोड़ेंगे ग्यारह, ग्यारह में पाँच जोड़ेंगे सोलह, सोलह में पाँच जोड़ेंगे इक्कीस, ये हमारा मेरे भाई खत्म। ठीक है, अब ये एक अलग एपी है, ये एक अलग एपी है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया है, तो बोला गया है find the tenth common term. अब इसमें कई सारे कॉमन टर्म होंगे, आप देखो एक दोनों में कॉमन कौन सा दिख रहा है, ग्यारह, आगे चलकर एक और टर्म मिलेगा, एक और टर्म मिलेगा, एक और टर्म मिलेगा, तो ऐसे मेरे भाई कौन सा वाला टर्म मुझे पता करना है, दसवां टर्म। ये तो पहला कॉमन टर्म है, एक और मिलेगा उसको दूसरा कॉमन टर्म बोलेंगे, एक और मिलेगा उसको तीसरा कॉमन टर्म मिलेंगे। ऐसे पता करते करते हमें दसवां कॉमन टर्म पता करना है। कैसे पता करेंगे, तो सबसे पहली बात कि अगर कोई भी दो अलग-अलग श्रृंखला दी गई है, कोई भी दो अलग-अलग श्रेणी दी गई है, उसके आधार पर हम खुद की श्रेणी कैसे बनाएं, हम यहाँ पर खुद का सीरीज कैसे बनाएं। तो मेरे भाई वो खुद का सीरीज बनाने के लिए यहाँ पर इसके डिफरेंस को आप डी वन का नाम दीजिए, इसके डिफरेंस को आप डी टू का नाम दीजिए, और मेरे भाई श्री गणेश करके इनका एलसीएम ले लीजिए, यानी बोलेंगे sir LCM of D one comma D two यहाँ पे।
बस वो सीरीज आपका आ जाएगा। यानी उस सीरीज का जो डिफरेंस होगा ना, वो मेरे भाई इनके डिफरेंस का एलसीएम होगा, वो इनके डिफरेंस का एलसीएम होगा। तो जैसे पहला टर्म क्या है ग्यारह, तो उस सीरीज का पहला टर्म मेरे भाई क्या होगा, तो ग्यारह होगा। दूसरा टर्म क्या होगा, तो यहाँ पर डिफरेंस कितने का, चार का, यहाँ पर डिफरेंस कितने का, पाँच का, और इनका एलसीएम कितना होगा, तो बोलोगे बीस होगा। तो सर यहाँ पर अब उसका डिफरेंस होगा वो कितना होगा, बीस, ठीक है। इसका डिफरेंस चार का, इसका डिफरेंस पाँच का, तो क्या बोलेंगे LCM of four comma five यानी कितना हो जाएगा, तो बोलोगे बीस, यानी उस सीरीज में बीस बीस का डिफरेंस आएगा। तो पहला ग्यारह, बीस जोड़ देंगे इकतीस, बीस जोड़ देंगे इक्यावन, बीस जोड़ देंगे, ऐसे करते करते मेरे भाई जाएगा यहाँ पे। और ये अब वो सीरीज बन गई है जिसमें ये पहला कॉमन टर्म है, ये दूसरा कॉमन टर्म है, ये तीसरा कॉमन टर्म है। मुझे कौन सा वाला कॉमन टर्म पता करना है, दसवां। कौन सा पता करना है मेरे भाई, दसवां। तो दसवां का मान पता करेंगे तो क्या होगा, ए प्लस नाइन डी। यहाँ पे ए हमारा कितना हो जाएगा, तो ग्यारह, नाइन हो गया। और डिफरेंस की वैल्यू देखोगे तो डिफरेंस हमारा कितना हो गया, बीस, ठीक है। डिफरेंस हमारा कितने का हो गया सर, बीस, तो नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस, वन नाइन्टी वन। कौन सा ऑप्शन है भाई, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आओ कभी हवेली पे। हम्म। सर कुछ कहेंगे, पता नहीं क्या कहेंगे, मुझे भी नहीं पता है।
एक्चुअल में ना आज टेक्निकल इश्यू की वजह से मेरी जो एप्लीकेशन पे क्लास थी वो कैंसिल हो गई, तो मैं उस टाइम फ्री हो गया था, तो मैं aditya sir की क्लास में पिछले आधे घंटे से देख रहा था वहाँ दूसरे रूम में बैठ करके। मतलब मैं देख देखता रहा देखता रहा, क्योंकि मैं फ्री हो गया था तो मैं कहा चलो क्लास देखते हैं। तो देखते देखते मेरा इतना इंटरेस्ट जगा ना कि यार मतलब पढ़ाने का जो तरीका है ना, मतलब इस Arithmetic Progression से एपीजीपी इस टाइप की जो सीरीज वाले सवाल है ना, इनको बहुत ज़्यादा टीचर पढ़ाते भी नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट पढ़ना भी नहीं चाहते हैं। लेकिन आप पढ़ना चाहते हो इससे मैटर नहीं करता, हमेशा aditya sir आपके सिलेक्शन की सोचते हैं। ये जो ब्रह्मास्त्र सीरीज चला रखी है ना, मतलब कमाल के तो क्वेश्चंस हैं, और क्वेश्चंस का तरीका मुझे इतना प्यारा और इतना बेहतरीन लगा समझाने का कि यार मतलब सच में आधे घंटे हो गए और मेरा इंटरेस्ट इतना हुआ कि मैं पूरी क्लास खत्म करूंगा, तो सारे काम छोड़ करके आज मैं पूरी क्लास खत्म करूंगा। है तो इतने बेहतरीन तरीके से आपको सिखाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, और बैकग्राउंड में इन इन चीज़ों के लिए इतनी मेहनत करनी पड़ती है क्योंकि बाकी जो चैप्टर है ना, प्रॉफिट लॉस, परसेंटेज और ये सब तो वो भर भर करके प्रीवियस और कंटेंट भरा पड़ा है, लेकिन इनके लिए बैकग्राउंड में भी इतनी मेहनत करनी पड़ती है, हर चीज़ बच्चे को बारीकी से समझ में भी आए, बच्चे को प्यार भी हो जाए। तो आप इस चीज़ को हर जगह फैलाया करो कि एकमात्र टीचर ऐसे हैं जो कठिन से कठिन सवाल और कठिन से कठिन चीज़ों को बड़े बेहतरीन तरीके से दिमाग में फिट करते हैं। और सच में मतलब दोबारा से प्यार हो गया मुझे आपकी टीचिंग से, <laughs> है ना, उस लड़की से नहीं, इनकी टीचिंग से। तो वास्तव में कमाल की टीचिंग थी आज, मतलब इतना मजा आया पढ़ करके। अभी मैं बाकी क्लास भी पूरी देखूंगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। बहुत पेशेंस रखना पड़ता है कई बार छोटी छोटी चीज़ों को लेके, ऐसे टॉपिक्स उठाने के पहले सोचना भी पड़ता है कि पता नहीं बच्चे पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे क्या होगा, ठीक है। बट आपकी बातों ने सब मोटिवेशन भर दिया है पूरा का पूरा। <laughs> ठीक है, तो अभी आगे और पढ़ते हैं और अभी और सवालों को मेरे भाई करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप ये सवाल समझ पाएँ। और जैसा कि सर ने कहा कि यार ये टॉपिक ऐसा है जिसमें बच्चे बहुत कम इंटरेस्ट दिखाते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि यार क्या ही करना है, बट मुझे पता है जब तुम सवाल में अटकोगे तब तुम्हें समझ में आएगा, अभी नहीं समझ में आएगा, बस ये वाली बात है। ठीक है, तो आज ये चलिए, तो दसवां टर्म अगर हम देखें यहाँ पर तो ये एक अलग सीरीज़ है, ये एक अलग सीरीज़ है, यहाँ पर अलग का डिफरेंस है, यहाँ पर अलग का डिफरेंस है, ये हमारा डी वन है और ये हमारा डी टू है। तो अगर इन दो सीरीज़ में कॉमन टर्म का मुझे सीरीज़ बनाना है तो उसके लिए जो मैं डिफरेंस लूँगा ना, वो मेरे भाई इनके डिफरेंस का क्या होगा, तो एलसीएम होगा। तो पहला टर्म ग्यारह, फिर उसके बाद यहाँ पर कॉन्टिन्यूस तरीके से जोड़ते चलेंगे बीस बीस, तो हमारा एक नया सीरीज़ बन जाएगा। ठीक है भाई, लव you भाई, सभी को लव you. आ जाओ चलो, अब यहाँ पर क्या बोला गया है जरा समझिए, ये बड़ा प्यारा नोट है। यहाँ पे बोला गया in an AP the sum of terms equidistance from the beginning and end is same. यहाँ पे इसका मतलब क्या है, देखिए जैसे छोटी सी बात, दो हो गया, चार हो गया, छः हो गया, आठ हो गया और दस हो गया, हो गया। अब एक और टर्म ले लेते हैं बारह। अब ये क्या है, तो ये एक एपी है, लेकिन बहुत सारे बच्चे इसके अंदर में छोटी छोटी चीज़ें नहीं देख पाते हैं, जो कि मैंने यहाँ नोट में लिखा हुआ है। इस नोट में मैंने क्या लिखा है, in an AP the sum of the terms equidistance from the beginning and end. कहने का मतलब इन दोनों का जोड़ देखो, यहाँ पर दो जमा बारह चौदह, चार जमा दस चौदह, छः जमा आठ चौदह। तो मेरे भाई इसके ऊपर भी काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर के सवाल बनते हैं, और आप यहाँ पर देखिए इन सवालों का निर्माण कैसे होता है और कैसे आप ये वाला ट्रिक अपना करके उन सवालों को आसान कर सकते हैं। ठीक है, आप जैसे यहाँ देखो बोला गया है find the sum of first six term of AP, अगर थर्ड टर्म और फोर्थ टर्म हमारा इतना है, मुझे यहाँ किसी समानांतर श्रेणी के पहले छह पदों का पता लगाना है। तो जैसे मानो पहले पद को हम यहाँ ए वन बोलेंगे, दूसरे को हम यहाँ पर ए टू बोलेंगे, तीसरे को हम यहाँ ए थ्री, चौथे को हम यहाँ ए फोर, पांचवे को हम यहाँ ए फाइव और छठे को हम यहाँ ए सिक्स बोलेंगे। ठीक है, और मुझे इन सब का सम पता करना है। मुझे क्या करना है, इन सब का सम जो है वो पता करना है। इसमें हमें क्या बोला गया है, तो इसमें हमें बोला गया तीसरा टर्म और चौथा टर्म हमारा पाँच और आठ है। ये हमारा कितना है मेरे भाई, तो पाँच और आठ है। अब सबसे पहली बात मैंने कहा था इन दोनों का सम, फिर उसके बाद इन दोनों का सम, और फिर उसके बाद इन दोनों का सम, सब हमारा क्या रहता है, तो सेम रहता है।
तो यदि यहाँ पर ये पाँच और आठ मेरे भाई यहाँ तेरह है तो उसके बाद दो और मेरे भाई पाँच, ये वाला भी हमारा कितना होगा, तो ये भी हमारा मेरे भाई तेरह होगा। पाँच जमा आठ तेरह है मेरे भाई, इन दोनों का सम हमारा तेरह है, इन दोनों का भी सम हमारा तेरह होगा और पहले और आखिरी का भी सम हमारा तेरह होगा, यानी कुल मिला के तेरह तेरह तेरह, आंसर कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन हो जाएगा। बहुत ही प्यारा सवाल यहाँ पे, समझ गए बातों को लेकर, ठीक है। तो पूरा का पूरा यहाँ पर पहले से लेकर छठे तक का सम निकल गया कि नहीं, पहले और छठे का सम तेरह, दूसरे और पांचवे का सम तेरह, तीसरे और चौथे का सम तेरह, सबको जोड़ दो तो एक से लेकर छह तक का मान निकल जाएगा, ठीक है। आइए चलिए एक और सवाल यहाँ पर देखते हैं। एक और सवाल हमसे क्या बोला गया है। अब ज़रा जैसे मान लो कि मैं आपको कोई ऐसा टर्म देता हूँ जिसमें छः नहीं पाँच टर्म हो, जैसे यहाँ पर, जैसे मानो यहाँ दो हो गया, चार हो गया, छः हो गया, आठ हो गया और दस हो गया। जब यहाँ पर देखोगे तो कितने टर्म मिलेंगे, पाँच टर्म मिलेंगे। तो पाँच टर्म मिलेंगे तो यहाँ पर देखो ये हमारा कितना होता है तो बारह, ठीक है, ये हमारा कितना होता है तो बारह। लेकिन ये बेचारा किसी के साथ कपल नहीं बना सकता, तो ये कपल नहीं बना सकता तो समझो दो जोड़े होते हैं तो छः और छः मिलकर बारह बनेंगे, तो एक अकेला जोड़ा रहेगा तो क्या रहेगा, तो हमेशा इन दो लोगों के जोड़ के आधा। अब दो लोग मिलकर बारह बना रहे हैं, दो लोग मिलकर बारह बना रहे हैं, तो एक अकेला क्या बनाएगा, हमेशा उसका आधा बनाएगा, यानी कितना बनाएगा तो छः बनाएगा। या ऐसे कह सकते हो एक अकेला का डबल ये दोनों मिलकर, एक अकेला का डबल ये दोनों मिलकर, आप ऐसे भी कह सकते हो। बोलोगे इतना क्यों बताए, इस सवाल के लिए बताए हम। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया जरा पढ़ो। Find the sum of first five term of AP if third term is four. पाँच टर्म का सम बताना है, तो पहला टर्म हमारा ए वन है, दूसरा टर्म हमारा ए टू है, तीसरा टर्म हमारा ए थ्री है, चौथा टर्म हमारा ए फोर है, पांचवा टर्म हमारा ए फाइव है, है यहाँ पे। और क्वेश्चन में बोला गया पहले पाँच टर्म का सम बताओ अगर तीसरा टर्म जो है वो हमारा चार है, ठीक है। किसी समानांतर श्रेणी के पहले पाँच पदों का योग बताए, यदि तीसरा पद हमारा चार है, ये वाली वैल्यू हमारी कितनी है, चार है, तो अगर ये चार है तो इन दोनों का क्या होगा सम मेरे भाई, इसका डबल यानी आठ, और इन दोनों का सम हमारा कितना होगा मेरे भाई, तो चार का डबल यानी आठ, इसका डबल ये होगा, फिर इसका डबल ये, तो आठ आठ सोलह, सोलह चार बीस, ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। समझ गए छोटी छोटी बातों को लेके। सरोज, सुगम, महिमा शो, प्रिंस शर्मा, रंजीत कुमार, बहुत शानदार भाई, ठीक है। आज ये चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, जहाँ पर मैंने बोला है कि assuming the terms in AP, AP में अगर हमें संख्या माननी हो, जैसे मानो कई बार ऐसा होता है कि बोलता है फलाना जो है मेरे भाई यहाँ पर ये तीन टर्म का सम है, या फलाना जो है तीन टर्म का प्रोडक्ट है, तो कैसे होगा क्या होगा। तो जैसे कोई भी अगर एपी के टर्म हमें खुद ही मानने पड़े, जैसे मानो मैं सोच रहा हूँ यार कोई एक ऐसा सीरीज होगा जिसमें मात्र तीन ही टर्म होंगे, तो तीन ही टर्म होंगे तो हम कैसे लिखते हैं, पहले टर्म को ए लिखते हैं, इसके पीछे वाले को ए माइनस डी लिखेंगे, और यहाँ पर मेरे भाई इसके आगे वाले को ए प्लस डी लिखते हैं। इससे फ़ायदा क्या होता है, सम लेने में आसानी रहता है। अगर मुझे तीनों का सम लेना पड़े तो माइनस डी और प्लस डी कट जाता है, सीधा का सीधा थ्री ए निकल कर आता है, ये फ़ायदा होता है।
ठीक है। उसके बाद अगर मान लीजिए चार टर्म्स के बारे में अगर चर्चा करनी हो तो पहला टर्म हमारा क्या होगा, तो पहला टर्म हमारा हो जाएगा ए माइनस डी। देखो तीन टर्म हो गए, ऑड वाले के लिए अलग कहानी होती है, इवन के लिए अलग। ये ऑड के लिए मेरे भाई कहानी थी, तो पांच टर्म भी हमारा एक तरह का ऑड ही है। तो ऑड में हमेशा बीच में ए मानना होता है। एक बार इसमें एक कम करोगे, ठीक है, एक बार यहाँ पर कम करोगे मेरे भाई, तो एक बार यहाँ पर बढ़ा देना, तो ए प्लस डी कर देना। फिर एक बार इसमें दो कम करोगे तो ए माइनस टू डी हो जाएगा, तो एक बार इसमें बढ़ा देना तो ए प्लस टू डी हो जाएगा मेरे भाई। तो ये कितने टर्म हो गए हमारे, कुल मिलाकर पाँच हो गए। कितने हो गए, पाँच। ऐसे ही अगर सात टर्म भी निकालना पड़े या कितने भी और टर्म निकालना पड़े, एक को बीच में रखना, एक उधर प्लस में तो एक इधर माइनस में, एक उधर और प्लस में तो एक इधर और माइनस में, ये कहानी चलती रहेगी बिल्कुल, ठीक है। अब बात आती है चार टर्म्स के लिखने के बारे में। चार में थोड़ा सा कहानी डिफरेंट होता है। हम ए नहीं मानते, हम सीधा सीधा यहाँ पर ए माइनस डी मानते हैं और ए प्लस डी मानते हैं। ये हो गया मेरे भाई यहाँ पे समझना। और हम क्या मानेंगे, तो जैसे मानो दो टर्म हो गया तो दो टर्म के लिए ये मानेंगे, चार टर्म हो गया तो इसको और पीछे लेकर जाओ, ए माइनस डी है तो अब ए माइनस टू डी करो, और ये ए प्लस टी है तो ये ए प्लस टू डी करो यहाँ पे, ठीक है। तो बस इतना मेरा कहना है कि जैसे मानो ऑड टर्म होता है तो ए से शुरुआत करते हैं और इवन टर्म होता है तो मेरे भाई ए प्लस डी और ए माइनस डी से शुरुआत करते हैं। इसको पीछे खींचते जाओ, डी कम करते जाओ, आगे बढ़ाने के लिए डी जोड़ते जाओ, इसमें पीछे खींचने के लिए डी कम करते जाओ और आगे बढ़ाने के लिए डी जोड़ते जाओ। इस तरीके से हम करेंगे। और दोस्तों पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते रहिए। ये लाइक ही आप लोगों की कैप्सूल है मेरे लिए, एनर्जी कैप्सूल है, ठीक है। यही मेरा खाना है, यही मेरा पीना है, यही मेरे लिए सब कुछ है, ठीक है। आपका प्यार ही मेरे लिए सब कुछ है, तो बस वो लाइक करते रहिए आप लोग। आइए तो क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं। तो क्या बोला गया, the sum of three terms in AP is minus three. तीन टर्म्स, तो तीन टर्म्स का मतलब पहला टर्म ए होगा, उसके बाद मेरे भाई ए माइनस डी होगा एक, और एक हमारा ए प्लस डी होगा। तो यही वो उसके तीन टर्म होंगे। यही क्या होंगे, तो वो तीन टर्म होंगे। और यही तीन टर्म को जोड़ने पे, यही तीन टर्म को जोड़ने पे कितना आया है मेरे भाई, तो माइनस तीन आया है। यहाँ पर ये इससे ख़त्म हो गया, तो कितना ए मिला, तीन ए मिला, और तीन ए का मान कितना, तो माइनस तीन। तो मेरे भाई ए का मान कितना हो जाएगा, तो ए का मान हमारा माइनस वन हो जाएगा। ए का मान कितना हो जाएगा, तो माइनस वन। अब क्वेश्चन में उसके बाद यहाँ क्या बोला, बोला तीनों का जो प्रोडक्ट है वो हमारा आठ के बराबर है। तीनों का जो प्रोडक्ट है, जैसे मानो ए माइनस डी हो गया, फिर हमारा ए हो गया, और फिर हमारा ए प्लस डी हो गया, ये हमारा किसके बराबर में है, तो माइनस आठ के बराबर में है। किसके बराबर में है, तो माइनस आठ के। ए का मान कितना है दोस्तों, तो वन माइनस डी।
अगर हम सही तरीके से देखेंगे तो बोलेंगे सर ये वन माइनस डी है, इसको देखेंगे तो बोलेंगे सर ये वन प्लस डी है, और यहाँ पर बोलेंगे सर ये ए है, बराबर होगा किसके, तो माइनस डी के, ठीक है। और ए की तो वैल्यू यार वन है ना, तो यहाँ तो टेंशन ही नहीं है अपने को, ए की वैल्यू कितनी है तो माइनस वन है, ठीक है। ये बराबर हो जाएगा माइनस आठ के, माइनस से माइनस खत्म, यहाँ पर हो जाएगा वन माइनस डी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा हमारे आठ के। अगर हम यहाँ देखते हैं, एक सेकेंड, यहाँ पर है ना, मैंने ए की वैल्यू वन ले ली है, रुको यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे ए की वैल्यू माइनस वन, तो यहाँ पर क्या ले लेंगे तो बोलेंगे सर देखो <clears throat> फिलहाल यहाँ पर ऐसे कर लेते हैं, ए माइनस डी है और ए प्लस डी है, तो हम ऐसा कर लेते हैं A square minus D square यहाँ पे, और इंटू कितना हो जाएगा तो ए हो जाएगा बराबर किसके, तो माइनस आठ के। अब सर ज़रा सही तरीके से समझना, माइनस वन का होल स्क्वायर वन होता है, वन माइनस डी स्क्वायर, ठीक है। और उसके बाद सर यहाँ पर ये माइनस वन, ये बराबर होगा माइनस आठ के, ये इसको ख़त्म करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये तो फिर अलग ही कहानी हो जाएगी यार। डी स्क्वायर का जो मान है, the sum of three term of A P is minus three, तो ये हमारे तीनों टर्म का सम हो जाएगा, तो ए का मान हमारा मेरे भाई पक्का माइनस वन आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर बोला गया उनका जो प्रोडक्ट, अरे यार माइनस आठ तो दिया ही नहीं था, आठ दिया था ना, मैं भी गजब का गड़बड़ कर रहा हूँ तुमसे, पता नहीं आठ कहाँ से लेके बैठा हूँ, ठीक है। ये देखिए आप लोग मेरे भाई क्वेश्चन में बोला गया है कि तीनों का जो प्रोडक्ट है वो हमारा आठ है, तो ये पहला संख्या, दूसरा संख्या, तीसरा संख्या, तीनों का प्रोडक्ट हमारा आठ है। तो a minus D into A plus D, A square minus D square into A बराबर हमारा इतना हो गया, ठीक है। ए का मान हमारा कितना दिया गया तो माइनस वन, तो अगर माइनस वन दिया गया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस वन का होल स्क्वायर हमारा वन हो जाएगा, ये हमारा इतना हो जाएगा इतना। अगर हम सही मायने में देखें तो इसको आप उधर ट्रांसफर कर दो तो वन माइनस डी स्क्वायर की वैल्यू हमारी माइनस एट हो जाएगी, उधर जोड़ेंगे तो ये नाइन बराबर डी स्क्वायर हो जाएगा, जहां पर मेरे भाई डी की वैल्यू जो होगी वो प्लस माइनस थ्री करके आ जाएगा। जब भी स्क्वायर टूटता है तो वैल्यू हमारा एक प्लस में भी आता है और एक माइनस में भी आता है, तो डी की वैल्यू हमारी प्लस माइनस थ्री निकल के आएगी। अब जब डी की वैल्यू प्लस माइनस थ्री निकल कर आएगी तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, तो बोला गया वो संख्याओं का पता लगाइए। तो सबसे पहले जो सीरीज़ है वो हमारी ए माइनस डी है, फिर हमारा ए है और ए प्लस डी है। तो अगर हम यहाँ पर डी की वैल्यू प्लस थ्री लेके चलते हैं, जैसे मान लीजिए डी की वैल्यू अगर हम तीन लेके चलते हैं भाई, तो हमारा सीरीज़ कैसे निकलेगा ज़रा वो देखना। तो बोलेंगे सर यहाँ पर देखो ए माइनस डी, तो बोलेंगे माइनस वन माइनस तीन, उसके बाद यहाँ पर माइनस वन और माइनस वन प्लस कितना हो जाएगा तीन, यानी माइनस चार माइनस एक और दो, माइनस चार माइनस एक और दो, माइनस चार माइनस एक और दो, कहाँ पर आपको दिख रहा है तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये हमें दिख रहा है।
ठीक है, एक तो हमारा ये हो गया कि सर माइनस चार माइनस एक दो, और दूसरा मेरे भाई जब d की वैल्यू हम माइनस तीन ले, तो जब d की वैल्यू हम यहाँ पर माइनस तीन लेंगे तो माइनस तीन लेंगे तो क्या होगा, तो बोलेंगे सर देखो यहाँ पे बोलेंगे सर माइनस वन फिर माइनस में माइनस तीन, ठीक है, फिर उसके बाद माइनस वन हो जाएगा और माइनस वन के साथ माइनस तीन हो जाएगा। ये तब होगा जब d की वैल्यू को माइनस तीन लिया जाएगा। तो बोलेंगे माइनस वन प्लस थ्री यहाँ पे, फिर माइनस वन और फिर माइनस फोर। अगर हम सही मायने में देखें तो यहाँ बोलेंगे सर दो हो गया, माइनस वन हो गया और माइनस चार हो गया, तब भी बात हमारा एक ही आएगा और तब भी हमारा ऑप्शन नंबर ए ही आंसर होगा। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ, कोई परेशानी की बात है। तो हमारी दो श्रृंखलाएं थी, मतलब तीन तीन टर्म की, जोड़ने पर इतना आ रहा था और मेरे भाई मल्टीप्लाई करने पे इतना, इससे ए का मान पता किया है, इससे डी का मान पता किया है, और ए और डी का मान पता करके हमने वो तीनों संख्याओं का पता लगा लिया है। तो डी बराबर माइनस तीन आपको लेने की आवश्यकता नहीं है, ये आपके किसी काम का नहीं है। ठीक है, तो अभी तक आपने मेरे भाई क्या क्या पढ़ा, अभी तक आप लोगों ने यहाँ पर जो है वो सीरीज में क्या पढ़ा है, first term, second term, nth term, number of term. अब यहाँ पर मेरे भाई पढ़ोगे उसके अंदर में सम ऑफ टर्म, यहाँ पर कि कोई भी एपी होता है तो उसके कई सारे टर्मों को जोड़ने का मेरे भाई फॉर्मूला क्या होगा, तो वो आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि sum of n terms of AP is n by two into two a plus n minus one into d यहाँ पे। ठीक है, और अगर वो नहीं होगा तो मेरे भाई आप यहाँ पर ये भी याद कर सकते हो कि n by two into a plus l. ठीक है, n by two into a plus l यहाँ पे आप आ जाओ सवाल में, जैसे बोला गया है क्या, अब ये ऑड टर्म का है, ऑड का मेरे भाई फिक्स होता है, the sum of first n odd number, पहले एन ऑड नंबर का मेरे भाई सम कितना होगा, तो ये फिक्स होता है, ये कितना होता है, एन स्क्वायर होता है। ये कई बार पहले पढ़ा चुका हूँ, आप यहाँ पर रिटेन कर सकते हैं इसको। ठीक है, कि sum of first n odd number is n square and average of first odd number is हमारा हमारा एन हो जाता है। जैसे तीन और, मतलब जैसे मानो यहाँ पर पहले तीन ऑड नंबर, जैसे पहला तीन ऑड नंबर एक हो गया, तीन हो गया और पाँच हो गया, इनका सम निकालना है तो पाँच तीन आठ और एक नौ होगा, या फिर यहाँ तीन का स्क्वायर कर दो नौ होगा। पहले चार ऑड संख्याओं का सम चाहिए, चार का स्क्वायर। पहले आप पांच ऑड संख्याओं का स्क्वायर चाहिए, पाँच का स्क्वायर। पहले सौ ऑड संख्याओं का सम चाहिए, सौ का स्क्वायर। तो ये मेरे भाई कहानी होती है यहाँ पे। तो वो एक नॉर्मल था जो फॉर्मूला था, वो याद रखना था आप लोग को। ठीक है, आ जाइए, चलिए अब ये देखिए यहाँ पर क्या बोला गया, समानांतर श्रेणी पाँच नौ तेरह सत्रह के तेईस पदों का योग ज्ञात करो कि इसके तेईस टर्म अगर हैं तो उन तेईस के तेईस टर्म का हमारा सम क्या होगा। कुल मिलाकर कितने टर्म की बात की गई है, तो तेईस टर्म का बात किया गया है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे सर, फॉर्मूला होता है n by two into a plus n minus one into sir क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब नंबर ऑफ टर्म ही हमारे कितने हैं, तो बोला गया है सर तेईस हैं, तो तेईस है तो क्या बोलेंगे, तेईस बटे दो यहाँ पे, फर्स्ट टर्म हमारा कितना है ये बताओ। तो बोला गया सर फर्स्ट टर्म की बात अगर हम करते हैं तो पहला टर्म हमारा है पाँच, ठीक है। उसके बाद एन माइनस वन, तो तेईस में से गया तो बोलेंगे सर बाईस, और इंटू हमारा हो जाएगा डी, डी हमारा कितना है तो भाई चार है, तो यहाँ पर हो जाएगा चार भाई, ठीक है। तो बोलेंगे सर तेईस बटे दो हो गया, इंटू हमारा अट्ठासी और पाँच हमारा कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री हो जाएगा। अट्ठासी और पाँच कितना हो जाएगा तो ninety, sum of first twenty three terms, ठीक है। पाँच चार नौ, नौ चार तेरह, सही तो है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो एन बाई टू, अच्छा एक सेकंड यार, ये मैं क्या कर रहा हूँ, N by two into two A plus N minus one into D होता है ना, एन बाई टू इंटू एक second two A plus N minus one into D, हमारा टू रह गया इसके अंदर में, टू थोड़ा सा लिख लीजिए आप लोग, सर टू ए रह गया बिल्कुल यहाँ पे। तो N by two into two A plus N minus one into D, N हमारा कितना हो जाएगा तो बोलेंगे सर तेईस बट्टे में दो, ठीक है। ए हमारा कहाँ होगा तो ए हमारा पाँच है, पहला वाला जो संख्या होता है उसको फर्स्ट टर्म बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो पाँच का दो गुना दस हो जाएगा, उसके बाद तेईस में से एक चला गया तो बाईस हो जाएगा, इंटू हमारा चार हो जाएगा। अगर हम देखेंगे तो बोलेंगे सर तेईस बटे दो है, इसके बाद हमारा एटी एट में दस जोड़ दीजिए तो सर नाइन्टी एट हो जाएगा। यहाँ इसको अगर काटेंगे तो फोर्टी नाइन हो जाएगा, और फोर्टी नाइन से मेरे भाई ट्वेंटी थ्री का मल्टीप्लिकेशन करो, ठीक है। आप मल्टीप्लाई कर लो, उनचास का तीन गुना एक सौ सैंतालीस का सात चौदह पास में, और उनचास का दो गुना मेरे भाई नाइन्टी एट, नाइन्टी एट और दस हमारा एक सौ आठ, चार एक सौ बारह, तो ये हमारा कितना हो जाएगा one one two seven, option number B for ठीक है। तो याद रखिएगा सम ऑफ एन टर्म जो होता है वो हमेशा क्या होता है, two A plus N minus one into D होता है। हाँ दिवाली पर तुम लोगों को देते हैं ऑफर, रुक जाओ बैच पे सबको मिलेगा। चलो आ जाओ। अब देखो जैसे नॉर्मल छोटा मोटा अपना सीरीज रहता है तो हम उसमें प्लस माइनस करके काम चला सकते हैं, लेकिन अब जैसे ये सवाल मैंने आपको दिया यूपीएसआई का, जो कि तेरह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को पूछा गया। अब ये सीरीज ही हमारा काफ़ी बड़ा सीरीज बन जाएगा। और ये सीरीज देखो, पहला टर्म क्या है दो सौ तैंतालीस, फिर दो सौ छप्पन, फिर टू सिक्सटी नाइन, और बोला गया find the sum up to one fifty one term. तो अब ऐसे सवालों में हम क्या करेंगे, तो ऐसे सवालों में मेरे भाई यहाँ पर जो है हम सम तो निकालेंगे ही निकालेंगे, लेकिन उसका एक तरीका होगा, ठीक है, और वो हम वहाँ पर डिजिटल सम का प्रयोग करेंगे। जब कैलकुलेशन बहुत बड़ा हो जाता है तो डिजिटल सम का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर हमारा देखिए ये हमारा पहला टर्म है, तो इसको ए बोलते हैं। इनमें डिफरेंस हमारा कितने का है, तेरह का है। तो यहाँ पर हम जो बोलेंगे, बोलेंगे सर देखो पहला टर्म हमारा कितना है टू फोर्टी थ्री, डिफरेंस हमारा कितने का है, तो यहाँ पर जो है दो सौ छप्पन में से दो सौ तैंतालीस घटा दो तो तेरह का डिफरेंस हो जाएगा। उसके बाद नंबर ऑफ टर्म्स हमारा कितना होगा, तो एक सौ इक्यावन होगा।
ठीक है, तो सम हमसे पूछा गया एक सौ इक्यावन टर्म्स का, तो एक सौ इक्यावन टर्म्स का हमारा सम कितना होगा बता दो। तो बोलेंगे सर देखिए सम जो निकालना है वो फॉर्मूला अपने पास क्या है, तो बोलेंगे एन बाई टू इंटू यहाँ पर क्या हो जाएगा टू ए प्लस, देखो अगर तुम्हें लास्ट टर्म पता है तो ए प्लस एल लिख लो, नहीं पता तो two A plus N minus one into D मेरे भाई यही करना पड़ेगा, और इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। हाँ, डेली मेरे भाई साढ़े आठ बजे क्लास होती है, रोज़ रात साढ़े आठ बजे क्लास होती है। तो अगर हम नंबर ऑफ टर्म की बात करते हैं तो एक सौ इक्यावन बट्टे में कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। ठीक है, टू फोर्टी थ्री का दो गुना, तो टू फोर्टी थ्री का दो गुना मेरे भाई तो चार आठ और छः हो जाएगा। एन माइनस वन, तो यहाँ पर एक सौ इक्यावन में से एक गया तो बोलेंगे डेढ़ सौ हो जाएगा, और डी की बात अगर हम करेंगे तो तेरह हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अगर हम देखेंगे तो एक सौ इक्यावन बट्टे में दो, ठीक। अब ये पूरा का पूरा यार मत करो ना इतनी मेहनत, किसने कहा तुम्हें मेहनत करने को, किस दिन के लिए सिखाया था डिजिटल सम यहाँ पे बोलो। ठीक है, यहाँ पर रहने दिया इस सवाल में और पूरा का पूरा आप डिजिटल सम लगा लेते हैं। तो पहले सारे ऑप्शंस का डिजिटल सम निकालो, आठ और एक नौ खत्म, नौ खत्म, छः और तीन नौ खत्म, मात्र मेरे भाई एक बचेगा। आठ और एक नौ खत्म, नौ खत्म, आठ और एक नौ खत्म, यहाँ पर तीन बचेगा। ठीक है, यहाँ पर आठ और एक नौ खत्म, नौ खत्म, सात तीन दस और एक ग्यारह, मतलब यहाँ दो बचेगा। ठीक है, आठ और एक नौ खत्म, नौ खत्म, पाँच तीन आठ और एक नौ खत्म, यानी नौ हो जाएगा। नौ खत्म भी हो गया तब भी नौ लिख दो या जीरो लिख दो, बात हमारा एक ही है। अब हम यहाँ पर डिजिटल सम का प्रयोग करते हैं और यहाँ देखते हैं, हालांकि आप इनको यूनिट डिजिट के माध्यम से भी कर सकते थे, चारों ऑप्शंस के यूनिट डिजिट आपके अलग अलग थे तो आप यूनिट डिजिट भी लगा लेते तो भी कोई दिक्कत नहीं होता। अब यहाँ डिजिटल सम देखिए तो पाँच और एक छः और एक सात, सात बट्टे में कितना हो जाएगा दो इंटू छः चार दस आठ, ठीक है, छः चार दस आठ अठारह, अठारह का मतलब मेरे भाई ज़ीरो, क्योंकि जोड़ते वक्त अठारह नौ बन जाता है, नौ का मतलब ज़ीरो मान लेते हैं। ठीक है, आप नौ भी मान लोगे तो भी कोई नुकसान नहीं है, लो भाई नौ मान लो, छः चार दस आठ अठारह और अठारह को जोड़ने पे नौ आ जाएगा, पाँच और एक छः, ठीक है, और इंटू कितना तीन जमा एक चार, छः चौके चौबीस, चौबीस को जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा, तो यहाँ पर छः हो जाएगा। अभी हम क्या लगा रहे हैं तो बाई डी एस लगा रहे हैं, यहाँ पे बाई क्या लगा रहे हैं तो डी एस मतलब जोड़ रहे हैं बस यहाँ संख्याओं को। अब ज़रा देखेंगे तो बोलेंगे सर सात बटे दो हो गया, नौ और छः पंद्रह, और पंद्रह को जोड़ने पर कितना आता है तो पंद्रह को जोड़ने पर मेरे भाई छः आता है, या नौ को ख़त्म कर दो तो छः हो गया। ठीक है, अब ऐसा मत कर देना कि इसको तीन बार में काट देना, ये गलती मत करना, हालांकि ऐसे नहीं करता है, समझ गए बात को यहाँ पे लेके। तो क्या बोलोगे तो बोलोगे सर देखो यहाँ पे सात इंटू छः बयालीस होता है, बयालीस को आपस में जोड़ो तो छः आता है और नीचे कितना होता है दो। अब जब नीचे हमारा दो आता है उस केस में हम पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पर पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं तो छः का पाँच गुना तीस का मतलब तीन, और यहाँ पर एक हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो आपके पास कई सारे तरीके हो सकते हैं, आप यहाँ पर यूनिट डिजिट के माध्यम से कर सकते हैं, आप डिजिटल सम लगा सकते हैं, आप अपने तौर तरीके कोई भी अपना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, आओ भाई चलो यहाँ पे। अब ये सीरीज देखो, ये अभी हाल फिलहाल के सी एच एस एल में एक सीरीज पूछा गया है और बहुत ही प्यारा सीरीज है और बच्चे जनरली इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं इस सवाल को देख के। ठीक है, तो यहाँ पर इस सवाल का उत्तर क्या होगा जल्दी से बताओ, दिमाग लगाओ यहाँ पे, बुद्धि लगाओ भाई, क्या होगा। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, देखो अब यहाँ पर गैप जो है वो हमारा चार का है, लेकिन यहाँ पर एक का गैप है, फिर गैप हमारा चार का है, फिर गैप हमारा एक का है, फिर गैप हमारा चार का है, फिर गैप हमारा एक का है। तो गैप में क्या हो रहा है, कभी गैप कम हो रहा है, कभी ज़्यादा हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है, बट ऐसा नहीं है। इसके अंदर में दो अलग-अलग सीरीज का प्रयोग किया गया है और वो कैसे पता चलेगा, देखो मेरे भाई, आप यहाँ पर देखोगे तो ये एक में पाँच छः, छः में पाँच ग्यारह, ग्यारह में पाँच सोलह, और यहाँ पर पाँच में पाँच दस, और दस में पाँच पंद्रह, और पंद्रह में पाँच बीस, यानी दो अलग-अलग एपी हैं। इसमें हमारा पाँच पाँच का गैप है, ठीक है, और इसमें हमारा पाँच पाँच का गैप है। तो मेरे भाई हम एक काम करते हैं, हम इनको कंबाइन कर लेते हैं। जब एक सीरीज मतलब यहाँ एक अलग सीरीज यहाँ चल रही है, एक अलग सीरीज वहाँ चल रही है, तो दुनिया दिखाने के लिए दो अलग अलग सीरीज दिखाती है, एग्जामिनर दिखाने के लिए दो अलग अलग सीरीज दिखाएगा। आप दोस्तों एक काम करना, इनको कंबाइन कर लेना। क्या कर लेना, इनको कंबाइन कर लेना। देखो यहाँ पे वन प्लस फाइव सिक्स हो जाएगा, ठीक है, छः प्लस दस कितना हो जाएगा तो सोलह हो जाएगा, ग्यारह प्लस पंद्रह मेरे भाई कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा, ठीक है, सोलह और छब्बीस मेरे भाई कितना, सोलह और बीस हमारा कितना हो जाएगा, छत्तीस। अब जो पाँच और पाँच के, पाँच और पाँच के अलग अलग गैप दिख रहे थे वो इकट्ठे दिखेंगे आपको, दस का गैप, दस का गैप, दस का गैप, ठीक है। तो अब दो अलग अलग एपी मिलके आपको एक एपी में कन्वर्ट हो गई, दो अलग अलग डिफरेंस मिलके एक पर्टिकुलर डिफरेंस में आ गया। अब जहां पर 200 टर्म दिए गए थे अब उसके जगह पे मात्र मेरे पास 100 टर्म रहेंगे यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि दो जोड़े मिलकर एक सिंगल का निर्माण हुआ, दो जोड़ों का मिलकर सिंगल का निर्माण हुआ, यानी जो भी थे वो अपने आप के आधे हो गए, दो का आधा एक, दो का आधा एक। तो 200 टर्म के जगह पर यहाँ पर कितने टर्म मिलने वाले हैं, तो यहाँ पर मेरे भाई 100 टर्म मिलने वाले। कितने टर्म मिलने वाले हैं, तो 100 टर्म मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर 100 टर्म मिलने वाले हैं तो सम ऑफ फर्स्ट इतना टर्म, इतने टर्म का जो है हमारा क्या होगा, तो सम होगा। तो अगर हम सम की बात करते हैं यहाँ पर तो सम हमारा कितना होगा, तो बोलेंगे सर वही बात है, फॉर्मूला तो हमारा सेम रहेगा, n by two into two A plus n minus one into D. यहाँ पे सिंपल सी बात है सर, अपने को तो यही फॉर्मूला आता है। एन का मतलब अब इसमें 100 टर्म होंगे तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, 100 बट्टे में दो मेरे भाई। फर्स्ट टर्म का डबल तो 6 का डबल कितना, 12, 100 में से एक गया तो हम बोलेंगे 99, और डिफरेंस की बात यहाँ पर कितना होता जाएगा तो मेरे भाई 10 होता जाएगा।
ठीक है, दो से हम काटेंगे तो पचास हो जाएगा यहाँ पे। तो अगर हम बात करते हैं तो बोलेंगे पचास इंटू, ठीक है, नौ सौ नब्बे, और नौ सौ नब्बे में मेरे भाई बारह जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार दो यहाँ पे हो जाएगा। कोई दिक्कत की बात है, मल्टीप्लाई कर लो बस मेरे भाई, तुम्हारा आंसर आ चुका है। तो देखो तो बोलोगे सर देखेंगे यहाँ पे पाँच इंटू दो दस हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, five zero one double zero. कौन सा ऑप्शन है भाई, सी है। समझ गए यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हमें बात करते हैं तो यहाँ पर दो अलग अलग सीरीज थी, आपको मर्ज करके एक सिंगल सीरीज बना देना था और वो सिंगल सीरीज का मेरे भाई सम ऑफ टर्म्स आपको निकाल देना था। एक बच्चा कह रहा है सर आप हॉल कब ओपन करवाएंगे, हम शाहदरा से आती हूँ और सुबह नहीं आ पाता हूँ और पता नहीं पाती हूँ और आती हूँ, सब लिख रखा है आपने मिला के। पहली बात हॉल खोलना बंद करना हमारे हाथ में नहीं है, देखिए ठीक है। अभी किसी और के हॉल में क्लासेस चल रही हैं यहाँ पे, तो आप जो है वहाँ क्लासेस कंटिन्यू कर सकते हैं, बाकी हॉल दीपावली छठ के बाद खुल पाएगा, ठीक है। आइए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 21 देखिए क्या बोला गया है। कहा गया श्रृंखला के कितने पद लेने होंगे ताकि सभी पदों का जो पदों का जो योग है वो मेरे भाई 45 हो जाए। ये एक अलग लेवल का क्वेश्चन है और ये भी आपके सीएचएसएल में पूछा गया। आप लोग यहाँ देखो, आप लोग को लग रहा है प्रीवियस ईयर में एपीजीपी आता ही नहीं है, अरे भाई नहीं आता है, ढंग के लेवल का आता है। देखो कि how many terms of the series must be taken so that the sum of all the term is 45। तो हम एक मन में मान के चलते हैं कि मान लेते हैं कि एन टर्म है, मान लेते हैं कि एन टर्म है मतलब 10 20 30, हमें पता ही नहीं यार कितने टर्म है, तो हम अपने तरफ से एन टर्म मान लेते हैं कि मान लेते हैं एन टर्म्स का जो जोड़ है वो 45 होगा, यानी सम ऑफ एन टर्म्स हमारा कितना होगा तो 45। एन टर्म्स की वैल्यू क्या होगी तो बोलोगे एन बाई टू इंटू मेरे भाई देखो जिस सीरीज का आपको पहला और आखिरी दोनों पता हो उसमें ए प्लस एल लिखते हैं, लेकिन अगर आखिरी नहीं पता है तो two A plus N minus one into D लिखेंगे वहां पे, ठीक है। जब तक हमारे तीस सवाल खत्म नहीं होंगे तब तक क्लास हमारी खत्म नहीं होगी मेरे भाई, पूरे के पूरे तीस सवाल करके जाएंगे, ये हम लोगों की कमिटमेंट है। आइए चलिए, तो N by two into two A plus N minus one into D दोस्तों, और ये कितना है तो ये हमारा पैंतालीस है। अब देखो यहाँ पर ए हमारा क्या हो गया तो ए हमारा हो गया माइनस तीन। अब संख्या धीरे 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 पॉजिटिव बनते चली जा रही है, इसका मतलब कुछ जोड़ा गया है, और कितना जोड़ा गया है तो देखो माइनस नौ में मेरे भाई तीन जोड़ा गया है, तो मेरे भाई हमारे माइनस छः आया, माइनस नौ में तीन जोड़ा गया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे तो एन बाई टू बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं। ए हमारा कितना है माइनस नौ, माइनस नौ का दोगुना माइनस अट्ठारह यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर एन माइनस वन हो जाएगा और डी की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी तो डी की वैल्यू हमारी तीन हो जाएगी, डी की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी तीन हो जाएगी, ठीक है। एन हो जाएगा मेरे भाई माइनस अट्ठारह, ठीक है। फिर यहाँ पर हो जाएगा तीन एन माइनस हमारा तीन और बराबर हो जाएगा नब्बे के। अगर हम उसके बाद देखते हैं यहाँ पर तो बोलेंगे एन हो गया माइनस अठारह तीन माइनस इक्कीस हो गया प्लस हमारा तीन एन हो जाएगा बराबर हो जाएगा किसके नब्बे के। अब यहाँ मूर्ख लोग होते हैं जो इसको सॉल्व करते हैं, बुद्धिमान वही हैं जिसने ऑप्शन का इस्तेमाल कर लिया।
जिसने मेरे भाई क्या कर लिया, ऑप्शन का इस्तेमाल कर लिया, तो वही समझदार है। अब ऑप्शन का इस्तेमाल करो यार, यहाँ पे देखो तो जैसे 9 यहाँ पर ले लेते हैं, मान लो 9 का तीन गुना सत्ताईस, सत्ताईस में से इक्कीस चला गया तो छः, और नौ इंटू छः नब्बे आ रहा है, तो बिल्कुल गलत ऑप्शन है मेरे भाई। एक काम करते हैं ग्यारह लेते हैं, तो यहाँ एक ग्यारह ले लिया, एक ग्यारह का तीन गुना तैंतीस, तैंतीस में से मेरे भाई इसमें घटा दो, ये भी नहीं आएगा। एक काम करो एन का मान दस लेते हैं, देखते हैं दस हो गया, दस का तीन गुना तीस, तीस में से इक्कीस चला गया तो नौ, दस इंटू नौ हमारा नब्बे, यानी ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। तो हमने मान लिया यार, यहाँ पर क्या मान लिया कि मान लेते हैं एन टर्म्स का योग हमारा इतना है, पूरा इक्वेशन बना के एन के लास्ट में यहाँ पर क्या कर लिया, ऑप्शन का इस्तेमाल कर लिया हमने। क्लियर है? बहुत शानदार, ठीक है, आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या बोला गया है, तो बोला गया if the first term of AP is 5 and last term is 45, sum is 400, find the number of term. यानी ये भी हमारा सम ऑफ टर्म्स के ऊपर है कि यदि किसी समानांतर श्रेणी का पहला पद 5 है, पहला पद हमारा कितना है, तो पहला पद मेरे भाई यहाँ पर 5 है, अंतिम पद हमारा यानी लास्ट टर्म जो है वो हमारा 45 है, ठीक है, और उसके बाद योग जो है वो हमारा 400 है, सम ऑफ एन टर्म्स हमारा कितना है तो 400 है। तो बोला गया पदों की संख्या ज्ञात करिए, नंबर ऑफ टर्म्स। सारा खेल मेरे भाई यहाँ से यहीं से होता है। सम ऑफ एन टर्म्स बराबर एन बाई टू, अगर पहला आखिरी दिया गया है तो ए प्लस ए एन लिख लीजिए, और अगर नहीं दिया गया तो two A plus N minus one into D लिखिए, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या बोलेंगे sir, sum of n terms हमारा कितना दिया गया है तो 400 दिया गया है, नंबर ऑफ टर्म्स के बारे में कोई चर्चा मालिक नहीं है, ठीक है। और a plus a n, a plus a n कितना हो जाएगा, 45 और 5 50, 50 से काटोगे 8 बार में, आठ इंटू दो सोलह, एन का मान 16 मेरे भाई कितना है, ऑप्शन नंबर डी। बुझे कि नहीं बुझे, जल्दी से बताओ, क्लियर है, बताइए जल्दी से, आ जाओ। चलो 22 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोला गया है जरा पढ़िए, ठीक है। सर कितने बजे क्लास लाइव स्टार्ट होती है, तो क्लास जो चलती है वो हमारी साढ़े आठ बजे रोज स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, आप साढ़े आठ बजे हमसे जुड़ सकते हैं। ये क्वेश्चन में बोला गया है find the sum of a natural number between hundred and thousand which are multiple of five, ठीक है, 100 और 1000 के बीच में प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात करिए जो 5 के मल्टीपल है। अब मेरे भाई जो 100 और 1000 के बीच में होने चाहिए, कहीं और नहीं होने चाहिए, और सारे के सारे 5 के मल्टीपल। तो 100 जो है वो हमारा मल्टीपल है 5 का, लेकिन हमें बीच की संख्या लेनी है तो 100 को नहीं मानेंगे, कितना मानेंगे 105, फिर कितना 110, फिर कितना एक, पंद्रह। और ऐसे ही करते करते हज़ार भी जो है वो हमारा पाँच का मल्टीपल है, लेकिन हमें हज़ार नहीं ले सकते तो इसमें से पाँच कम कर दीजिए, यानी नौ सौ पंचानवे ये हम ले पाएंगे। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक सीरीज है, और मुझे क्या पता करना है इनका सम। तो मुन्ना सम जो होगा, तो सम को पता करने के लिए पहले मेरे भाई क्या पता करोगे, तो सम को पता करने के लिए पहले नंबर ऑफ टर्म्स का पता लगाओ। नंबर ऑफ टर्म्स कैसे होंगे, तो बोलोगे सर लास्ट टर्म हमारा नौ सौ पंचानवे, उसमें से घटा दो फर्स्ट टर्म हमारा एक सौ पाँच, डिवाइडेड बाई डिफरेंस हमारा कितने का, पाँच का, प्लस कितना, वन का। नौ सौ पंचानवे में से एक सौ पाँच घटा देंगे तो आठ सौ नब्बे आ जाएगा। कितना हो जाएगा, आठ सौ नब्बे बट्टे में पाँच जमा हमारा एक, ठीक है, पाँच का एक गुना पाँच हो गया थर्टी नाइन, सात बार में पैंतीस और मेरे भाई आठ बार में चालीस, यानी कुल मिलाकर कितने टर्म होंगे, वन सेवेंटी नाइन टर्म। कितने टर्म होंगे मेरे भाई, तो वन सेवेंटी नाइन टर्म। क्लियर है मेरे भाई। तो पहले नंबर ऑफ टर्म्स आप पता लगाओ यहाँ पर कि नंबर ऑफ टर्म्स आपके कितने हैं, ठीक है। तो जैसे नंबर ऑफ टर्म्स लगाने का टेक्निक क्या है, last term minus first term divided by difference plus one, ये मैंने बता रखा है आपको। तो आप बोलोगे हाँ सर। तो नौ सौ पंचानवे में पाँच घटा दो, नौ सौ नब्बे, नौ सौ नब्बे में से सौ घटा दो, आठ सौ नब्बे बट्टे में पाँच प्लस एक, पाँच का एक गुना पाँच आपका थर्टी नाइन, सात बार में पैंतीस और चालीस मेरे भाई आठ, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये हमारे इतने टर्म आ गए, हमें क्या पता करना है, तो हमें यहाँ पर सम ऑफ एन टर्म्स पता करना है। तो सम ऑफ एन टर्म्स का मतलब क्या होता है, तो बोलोगे सर एन बाई टू क्या हो जाएगा, एन बाई टू और इंटू ए प्लस एल, यानी पहला संख्या प्लस आखिरी संख्या, पहला एक सौ पाँच आखिरी मेरे भाई कितना, तो इन दोनों का जोड़ कितना होगा, तो हज़ार, ठीक है, और हज़ार क्या ग्यारह सौ होगा भाई, इनका जोड़ तो पाँच दे देगा तो हज़ार तो ऐसे ही बना लेगा, तो ग्यारह सौ, यानी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ हो जाएगा। समझ गए। अब यहाँ पर अपने को क्या करना है, कुछ नहीं भाई, देखो यूनिट डिजिट से भी काम अपना चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दो से काटेंगे तो पाँच बार में, पाँच बार में और ज़ीरो, तो यहाँ पर आ जाएगा ज़ीरो और पाँच इंटू नौ हमारा पाँच ही आएगा। पचास से कौन सा ऑप्शन है, बी है, यही करेक्ट आंसर है। तो यूनिट डिजिट के आधार पर क्या बोलेंगे, ठीक है, option number B for Baahubali correct answer है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा N by two into first plus L यहाँ पे। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला सवाल देखते हैं क्या बोला गया, पढ़िए। ठीक है, अगला सवाल यहाँ बोला गया find the sum of natural number between hundred and thousand. सौ और हजार के बीच में ऐसे नेचुरल नंबर पता करने हैं जो पाँच के भी मल्टीपल हो और सात के भी। अब यार जो संख्या पाँच से और सात से कटे, इसका मतलब वो पाँच और सात के मल्टीपल यानी पैंतीस से कटेगी। बोलिए यहाँ पे सौ और हजार के बीच में ऐसी कितनी संख्या है जो पाँच और सात के बीच में मेरे भाई गुणज होती है, तो पाँच और सात का मतलब कितने से होती है, पैंतीस से होती है, यानी मुझे पैंतीस का मल्टीपल लेना है। तो पैंतीस का दो गुना सत्तर, पैंतीस का तीन गुना एक सौ पाँच। तो मेरे भाई पहला मल्टीपल देखो पैंतीस होता है, फिर हमारा सत्तर हो गया पैंतीस, फिर एक सौ पाँच हो गया और फिर 140 हो गया और ऐसे करते करते सीरीज चलेगी। लेकिन मुझे तो 100 से बाद का काउंटिंग करना है, यानी पहले वालों को हम काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। अब बाद में मेरे भाई हज़ार क्या कटेगा, तो नहीं, तो हम क्या करेंगे, हज़ार को जो है पहले 35 से भाग करेंगे, तो बोलेंगे 35 का दोगुना मेरे भाई 70 हो गया और तुम्हारा 300। फिर 35 का मेरे भाई कितना हो जाएगा, 8 गुना, आठ तिरके चौबीस, दो सौ अस्सी। तो यहाँ पर कितने से घटा देंगे, 20 हम घटा देंगे यहाँ पे, ठीक है, 20 घटा देंगे, यानी 20 हमारा रिमाइंडर बच गया। तो इसमें से 20 घटा दो तो जो 980 आएगा वो हमारा किससे कटेगा, तो 35 से कटेगा ही कटेगा। तो यानी 105, 140 और ऐसे करके हमारा कितना होगा, तो 980। ये हमारी वो श्रृंखला होगी, ये हमारी वो श्रेणी होगी जो मेरे भाई क्या होगा, तो 5 और 7 दोनों का मल्टीपल होगा और मल्टीपल होने के साथ साथ ये 100 और 1000 के बीच में भी होंगे। लाइक करते रहेंगे दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, एकदम लाइक करते रहना और सब्सक्राइब करते रहना है। आ जाइए, तो हमने यहाँ पर क्या बोला, तो इन सब का मुझे सम चाहिए, ये सीरीज नहीं चाहिए मुझे, इनका सम चाहिए। तो मैंने कहा यार देखो अब सम की बात तुमने कर दी यार, इतने बड़े लोग <clears throat> और इतनी छोटी छोटी बातें वाली बात है, कहाँ तुम सम के चक्कर में पड़े हो। मैंने कहा कोई बात नहीं भाई, देखो पहले तो नंबर ऑफ टर्म्स अपन निकालते हैं। तो नंबर ऑफ टर्म्स का मतलब यहाँ देखो लास्ट टर्म 980 है और यहाँ फर्स्ट टर्म 105 है। तो हम क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर देखो last term minus first term यहाँ पे, ठीक है, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, तो डिफरेंस और प्लस हमारा कितना हो जाएगा, तो मेरे भाई 1 यहाँ पे। अब 35 से ये कितनी बार में तुम्हारा कटा था, तो लगभग लगभग मेरे भाई 28 बार में। तो 35 से ये 28 बार में और 35 से मेरे भाई ये 3 बार में, तो 28 माइनस 3 यानी 25 प्लस 1 हमारा 26 आ जाएगा। तो नंबर ऑफ टर्म कितना निकल जाएगा, तो 26 निकल जाएगा। मैंने अलग अलग भाग कर लिया यार, मैंने ऐसे कर लिया कि देखो 35 से मैंने अभी भाग लगाया था 28 बार में, तो 35 से 28 बार में कटेगा इसे 3 बार में, तो 28 माइनस 3 25, 25 प्लस 1 26। तो नंबर ऑफ टर्म मेरा कितना आ गया, तो 26 आ गया। अब मुझे यहाँ पर क्या पता करना है, तो सम ऑफ एन टर्म्स पता करना है। तो वही बात है, n by two, n by two और यहाँ पर इंटू ए प्लस एल, यानी पहला और आखिरी। तो पहला और आखिरी जोड़ेंगे तो मेरे भाई कितना हो जाएगा, नौ सौ पिचासी हज़ार पिचासी, यहाँ पे वन ज़ीरो एट फाइव यहाँ पे, ठीक है। 2 से अगर आप काटोगे तो 13 बार में, डिजिटल सम लगाना हो तो फुर्सत में लगा लेना, और नहीं लगा सकते तो मल्टीप्लाई कर लेना। तेरह पचे पैंसठ, छः पास में, तेरह अठे एक सौ चार, छः एक सौ ग्यारह, ठीक है, ठीक है। तेरह अठे एक सौ चार और छः एक सौ दस का जीरो, दस मेरे भाई यहाँ पर कितना एक सौ दस, ग्यारह पास में, तेरह और एक हो गया मेरे भाई तेरह, और यहाँ पर कितना हो गया तो एक हमारा चौदह हो जाएगा। तो one four one zero five option number D for Devsena. Clear है? कोई कह रहा है बी, कोई कह रहा है ए, कोई कह रहा है सी, कह लो कुछ भी कहना है तो। तुमको कलम उठा के थोड़ी सॉल्व करना आएगा, है?
बताओ। वैभव पंडित क्या हुआ प्रिया, इनको प्रिया की ज़्यादा चिंता है, इनको अपने एपी की चिंता ही नहीं है। बताओ कितना प्यारा बच्चा है, कोई मतलब ही नहीं है इसको। छोड़ो मास्टर साहब क्या पढ़ा रहे हैं, प्रिया को क्या हुआ इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे भाई और क्या चाहिए बताओ इसको। प्रिया की कितनी चिंता पड़ी है इसको। ओहो प्रिया थोड़ा ध्यान दे दो बेचारे पे। <laughs> आ जाओ चलो। तो ये तुम्हारा सीरीज था, ये तुम्हारा पहला टर्म है, दूसरा टर्म है, तीसरा है, चौथा है, आखिरी है। ये हमारे सारे टर्म हो गए, हो गए यहाँ पे, ठीक है। अब नंबर ऑफ टर्म्स की बात करते हैं, last minus first, last minus first divided by difference plus one, तो नंबर ऑफ टर्म निकल गया। अब नंबर ऑफ टर्म निकल गया तो सम ऑफ एन टर्म्स हो जाता है N by two into A plus L, ठीक है। आ जाओ चलो। अब यहाँ पर क्वेश्चन में मेरे भाई यहाँ पर, ठीक है, क्वेश्चन में यहाँ पर क्या बोला गया, 25 नंबर सवाल। अब 25 नंबर सवाल देखिए किस में पूछा गया है, तो यूपीएसआई में। अब यूपीएसआई का सवाल क्या है जरा पढ़िए। एक समानांतर श्रेणी जिसका पहला और तीसरा पद क्रमशः इतना है और इतना है, इसके पहले एक सौ सत्तावन पदों का योगफल ज्ञात करें कि कितना होगा। बहुत ही प्यारा आसान सा सवाल है और मुझे लगता है कि अब ये सवाल जो है हम आपको देना चाहिए होमवर्क में। जो अच्छे बच्चे होंगे ना पक्का वही इस सवाल को बना पाएंगे और वही इस सवाल का आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में दे पाएंगे, ठीक है। अब आसान सवाल देंगे तो यार देखो, आसान सवाल देंगे तो सारे कमेंट बॉक्स में आंसर दे दोगे, लेकिन थोड़ा चैलेंजिंग क्वेश्चन होगा तभी तो मज़ा आएगा। और ये सवाल जो है जस्ट हम करा चुके हैं आपको, आप लोग अगर देखेंगे तो सम ऑफ फर्स्ट 157, जिसका पहला और मेरे भाई यहाँ पर थर्ड टर्म जो है, तो फर्स्ट टर्म दिया है तो ए निकल जाएगा, यहाँ से डी निकल जाएगा, ए पता है डी पता है, तो उसके बाद पूरी की पूरी सीरीज बना लेना। और सीरीज बना के मेरे भाई जो है, और सीरीज बनाने की जरूरत क्या है, sum of n terms n by two into two A plus n minus one into D होता है, ए पता ही है, डी पता ही है, एन पता ही है, निकाल लो, ठीक है। तो ये कौन सा बड़ा तोहफा है मेरे भाई, बहुत आसान काम है, आ जाइए, ठीक है। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखिए 26 नंबर सवाल, मात्र हम लोग 4 सवाल से और दूर हैं, जैसे 30 होगा हमारा टॉपिक खत्म, ठीक है। आ जाओ, क्या बोला गया, अ मैन से 1515 जनवरी 2020, ठीक है, जनवरी 2020 increases saving by 75 every month over a period of month, what is the annual saving of the man of the year 2020। अब ये देखो कहीं से भी ये सीरीज आपको एपी का लग रहा है। ये क्वेश्चन में ऐसा बोला गया कि एक व्यक्ति जनवरी 2020 में 1550 रुपये बचाता है और हर महीने अपने बचत में 75 रुपये ऐड करते जाता है। जितना वो बचा रहा है उसमें 75 ऐड कर लेगा, फिर अगले महीने 75 और ऐड कर लेगा, फिर अगले महीने 75 और ऐड कर लेगा। तो बोला गया साल के अंत में पूरे के पूरा साल का जो सेविंग होगा वो कितना होगा, what is the annual saving. तो वही वाली बात है, जो संख्या पहली बार आई है उसे फर्स्ट टर्म, तो पहली बार आई है तो 1550 हमारी फर्स्ट टर्म। हमारा बढ़ कितने से रहा है, अगर बढ़ेगा तो डिफरेंस पॉजिटिव में, घटेगा तो डिफरेंस नेगेटिव में मेरे भाई। और हमसे क्या बोला गया, अच्छा नंबर ऑफ टर्म्स कितना होता है, पूरे महीने कितने होंगे, तो बारह महीने। कितने महीने मेरे भाई, तो बारह महीने। बस तो हो गया काम खत्म। अब निकाल लो यहाँ पर सम ऑफ एन टर्म्स भाई, तो सम ऑफ एन टर्म्स क्या होगा, तो एन बाई टू क्या हो जाएगा, तो N by two into two A, तो टू ए का मतलब यहाँ पर इकतीस सौ, ठीक है, प्लस यहाँ पर n minus one into D, तो n minus one into D यानी ग्यारह इंटू डिफरेंस हमारा सेवेंटी फाइव का भाई। दो से काट लो भाई छः बार में, छः का मल्टीपल है कोई ऑप्शन, पाँच पाँच दस दो बारह ये भी है, पाँच चार नौ ये भी है, तो सारे तो हैं ही मल्टीपल यार, जब मल्टीपल हैं तो सॉल्व ही कर लेते हैं। डिजिटल सम भी लगा ही सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी फिलहाल अभी यहाँ पर कर लो इकतीस सौ और ये पाँच हो गया, सात और पाँच बारह, आठ सौ पिचहत्तर, सॉरी आठ सौ पच्चीस मेरे भाई। तो कुल मिलाकर कितना होगा, तो छः इंटू इकतीस आठ उनतीस मेरे भाई, उनतालीस पच्चीस हो जाएगा। मल्टीप्लाई करें क्या, तो बोलोगे सर यहाँ पर जो है छः पच्चीस तीस बारह और तीन पंद्रह, ठीक है, चौवन और एक पचपन, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो पैंतीस, थ्री ट्रिपल फाइव। एक सेकेंड, ये क्या किया हमने, सही तो है, कोई दिक्कत नहीं है। छः बजे तीस बारह तीन पंद्रह चौवन पचपन पाँच और पाँच अठारह और पाँच तेईस, two three double five zero, option number C. ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है तो बताइए। तो यानी यही सवाल जो था वो हमारा एपी के ऊपर में ही था, जहां पर हमारा पहला टर्म भी दिया गया है, हर महीने हम कितना बढ़ा रहे हैं हमें वो भी दिया गया है, नंबर ऑफ टर्म भी दिया गया और हमसे क्या पूछा है, सम ऑफ टर्म्स पूछा है। अब सबसे पहली बात बता दें, आखिरी के जो सवाल हैं चार, वो बड़े प्यारे प्यारे सवाल हैं, समझिएगा इस बात को लेकर। इकतीस कैसे हुआ गुरुजी, देखो यहाँ पर जो फॉर्मूला होता है ना, देखो यहाँ पर फॉर्मूला जो होता है मेरे भाई, समझना इस बात को, सम ऑफ एन टर्म जो होता है वो होता है एन बाई टू इंटू हमारा two A plus N minus one into D भाई, ठीक है। तो एन बाई टू को तो दिख ही रहा होगा, एन बाई टू मैंने लिखा है, ये टू ए कैसे लिखा है, तो इस संख्या का डबल, पंद्रह सौ पचास का डबल इकतीस सौ, ठीक है। तो सीधा सीधा हमने यहाँ पर जो है वो कैलकुलेशन कर दिया है। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला सवाल। और ये एमपी जेल प्रहारी यानी पटवारी या प्रहारी ऐसे करके कोई पेपर है उसका है कि how many positive integer less than hundred have a remainder of three when divided by seven. ये तो एक अलग ही लेवल का क्वेश्चन हो गया। देखिए जरा कि 100 से कम कितने धनात्मक पूर्णांक हैं जो 100 से विभाजित करने पर तीन शेषफल देते हैं। तो सबसे पहला मेरे भाई 100 मतलब 7 से विभाजित करने पर तीन रिमाइंडर आ जाए, तो यहाँ पर पहली बात तो मेरे भाई तीन होगा, ठीक है। सबसे पहला कि how many positive integer less than hundred have a remainder of three when divided by seven. तो अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला मेरे भाई तीन होगा। अगर तीन को हम सात से भाग करेंगे तो रिमाइंडर हमारा तीन ही आएगा, ठीक है। लेकिन तीन हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पर इसमें सात जोड़ दो तो दस हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो है सौ से कम कितने घनात्मक पूर्णांक को सात से विभाजित करने पर शेषफल तीन देगा? तीन हो गया, दस हो गया मेरे भाई, फिर दस में सात जोड़ दो तो सत्रह, ऐसे कर करके होगा। सबसे आखिरी मेरे भाई यहाँ पर जो है <clears throat> चौदह सते अंठानवे है, तो अंठानवे में से आप यहाँ पर क्या कर लो, तीन जोड़ दो तो एक सौ एक, या फिर अंठानवे में चार मेरे भाई, ठीक है, या तो प्लस थ्री नहीं तो माइनस फोर। तो अगर हम देखते हैं आ, मतलब देखो पहला तीन हो गया, फिर दस हो गया, फिर सत्रह हो गया, ऐसे कर करके, और आखिरी वाली संख्या देखिए यहाँ पर सौ हो गया। सौ को अगर हम सात से भाग करते हैं तो सात का एक गुना सात हो जाएगा, तीस हो जाएगा, सात का चार गुना मेरे भाई अट्ठाईस यहाँ पे, यानी रिमाइंडर कितना बच रहा है, दो बच रहा है। तो मैं वही कह रहा हूँ आपसे कि रिमाइंडर हमारा दो बच रहा है और हमें बचाना कितना है, तो हमें तीन रिमाइंडर बचाना है। अब तीन कैसे बचाएंगे, अगर इसमें एक जोड़ लेंगे तो वो एक सौ एक बन जाएगा, ठीक है। तो मुझे इतना पता है मेरे भाई कि जैसे <clears throat> 98 हो गया, 91 भी मेरे भाई क्या होता है, तो 91 14 मतलब यहाँ तेरह सत इक्यानवे, ये हमारा सात से कटता है, इसमें तीन जोड़ दो तो 94, यानी आखिरी जो संख्या होगी हमारी वो हमारी कितनी होगी, तो 94 होगी। या ऐसे आप यहाँ बोल सकते थे कि सर देखो यहाँ पे समझना मेरी बात को, सर देखो एक सौ सौ को हमने जब इससे भाग किया है ना तो यहाँ पर दो रिमाइंडर आ रहा है, तो सौ में से दो घटा देंगे तो 98, 98 वो संख्या होगी जो हमारी सात से कट जाएगी। तो 98 में से हम सात निकाल देंगे तो 91 वो संख्या होगी जो सात से कट जाएगी, लेकिन तीन रिमाइंडर देना है, तीन जोड़ दो तो 94 मेरे भाई। तो ये वो पहली संख्या है, ये वो दूसरी है, ये वो तीसरी है, चौथी है, ऐसे कर करके 94 तक है, ठीक है। कई जगह पर यहाँ पर जो आंसर देखो सीरीज की शुरुआत की गई होगी ना वो 10 से की गई होगी, बट यहाँ 10 नहीं हो सकता है भाई। क्या तीन को सात से डिवाइड करने पे रिमाइंडर तीन नहीं आता है? बोलना जरा, होता है कि नहीं होता है? तो बोलोगे हाँ सर, ठीक है। दस को भी मेरे भाई सात से डिवाइड कर लो रिमाइंडर तीन आएगा, सत्रह को भी तुम यहाँ पर डिवाइड कर लो तो तीन आएगा। यानी हमें ऐसी संख्या लेनी है, हमें ऐसी संख्या लेनी है जिसको सात से भाग करने पे तीन रिमाइंडर आए, ठीक है। अब यहाँ नंबर ऑफ टर्म्स का पता लगाइए, तो नंबर ऑफ टर्म्स हमारा कितना होगा, तो लास्ट टर्म माइनस मेरे भाई first term divided by difference और प्लस हमारा वन। तो यहाँ पर 91 को तेरह सात से भाग करोगे तेरह जमा एक हमारा कितना हो जाएगा, चौदह हमारा करेक्ट आंसर है। और ऐसे भी यार ये तो बच्चे वाले सवाल थे, चौदह सते अंठानवे होता है, मतलब सात मल्टीपल निकलेंगे, ठीक है। ये तो बच्चे वाले ही सवाल थे ना कि चौदह सते अंठानवे होता है तो सात मल्टीपल निकलेंगे, क्योंकि सौ से कम देखना था हमें। छोटी सी बात थी यहाँ पे, क्योंकि आ, मतलब सात का चौदह गुना अंठानवे होता है, सात का पंद्रह गुना जाओगे ना तो वो थोड़ा फालतू तुम्हारा निकल के चला जाएगा, ठीक है।
आइए क्वेश्चन नंबर 28 देखिए क्या बोला गया। यदि दो एपी के एन पदों का योग का अनुपात हमारा इतना है, उनके सत्रहवें पदों का अनुपात कितना होगा? वेरी वेरी ब्यूटीफुल क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया सवाल मेरे भाई, बहुत ही बढ़िया। मतलब आप देखिए यहाँ पर पढ़िए जरा कि if the ratio of the sum to n terms of two AP is इतना, then the ratio of 17 term. ठीक है, दो अलग अलग एपी हैं, उनके में संख्याओं का जो मान है वो समान है, पहले में भी एन टर्म है तो दूसरे में भी एन टर्म है, इसमें भी एन टर्म है तो इसमें भी एन टर्म है, और दोनों के एन एन टर्म का जो रेशियो है वो दे रखा है कि ratio of the sum of n terms of two AP. तो पहले वाले का एन टर्म का सम कैसे लिखोगे, तो एन बाई टू इंटू यहाँ पर क्या हो जाएगा ए और प्लस मेरे भाई एल, ये हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा बोलो जल्दी से, तो बोलोगे हाँ सर होगा, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि सर एन बाई टू, ठीक है, इंटू यहाँ पर टू ए और प्लस हो जाएगा एन माइनस वन इंटू क्या हो जाएगा तो डी हो जाएगा। ये पहले एपी का सम हो गया। उसके बाद बोला गया एक और एपी है, उसमें भी मेरे भाई नंबर ऑफ टर्म हमारे सेम होंगे, लेकिन उसका फर्स्ट टर्म कुछ और होगा तो उसको कैपिटल ए से लिखते हैं मेरे भाई, और उसका डिफरेंस भी कुछ और होगा तो उसको कैपिटल डी से लिखते हैं। और क्वेश्चन में बोला गया दोनों के सम ऑफ एन टर्म का जो रेशियो है वो हमारा हो जाएगा फाइव एन प्लस थ्री और divided by three n plus four. आप समझ पा रहे हैं सवाल का लेवल देखिए भाई, ऐसा है ना मेरे भाई, लोगों से बनेगा नहीं ये सवाल, समझ भी नहीं पाएंगे कि इसको बनाना कैसे और इसको अटेम्प्ट कैसे करना है। यहीं पर बच्चे सबसे ज़्यादा गायब होते हैं, भाग जाते हैं, नहीं भैया मेरे बस की बात नहीं है। बट आप समझो ये आपके बस की बात है और आपको पढ़ना है यहाँ पर, ठीक है। तो ये पहला सीरीज है और ये दूसरा सीरीज है, और दोनों के सीरीज का सम ऑफ एन टर्म्स का रेशियो हमारा इतना दे रखा है, इसको इससे खत्म कर दिया भाई, ठीक है। अब यहाँ पर समझो थोड़ा सा, हमें यहाँ पर कौन सा चाहिए रेशियो, तो सत्रहवां टर्म का रेशियो चाहिए। सत्रहवां टर्म का रेशियो का मतलब पहले वाले का क्या चाहिए, तो ए प्लस सिक्सटीन डी चाहिए, और दूसरे का वाले क्या चाहिए, तो ए प्लस सोलह डी मेरे भाई चाहिए। तो यहाँ पर दोनों का सत्रहवां टर्म का रेशियो चाहिए, यानी इतने का मान। अब यहाँ ए का मान चाहिए, तो इसमें दो से भाग लगाओ, तो दो से भाग लगाओगे तो ये क्या बन जाएगा, ए बन जाएगा। ये हमारा क्या बन जाएगा, तो बोलोगे एन माइनस वन, देखो यहाँ पे ये एन माइनस वन और डिवाइडेड बाई टू बन जाएगा इंटू यहाँ डी। उसके बाद यहाँ ए से भाग, दो से भाग लगाओ तो इतना बन जाएगा, यहाँ पर मेरे भाई हमारा इतना बन जाएगा और इंटू कितना हो जाएगा डी। और यहाँ दो से दो से भाग लगाने का मतलब ही नहीं बनता है, दोनों में भाग लगाओ या दोनों में गुना करो सेम ही रहना है। तो ये बेचारे चुपचाप ऐसे रहेंगे, फाइव एन प्लस थ्री और यहाँ पर थ्री एन प्लस फोर मेरे भाई। तो क्वेश्चन में बोला गया ratio of sum of n terms, sum of n terms का रेशियो हमारा जो है वो इतना है, तो सत्रहवां टर्म का रेशियो कितना होगा। अब मैं कहता हूं कि मुझे इसको सत्रहवां टर्म बनाना है और मुझे इसको ए प्लस सिक्सटीन डी में कन्वर्ट करना है। किस में कन्वर्ट करना है, ए प्लस सोलह डी में। देखो एन टी के लिए, एनथ टर्म के लिए ये रेशियो है, तो सोलहवें टर्म के लिए रेशियो क्या होगा? तो ऐसा तो है नहीं सोलहवें टर्म के लिए एन को हम सोलह लिख देंगे, ये मूर्खता कहलाएगी मेरी मेरे भाई यहाँ पे। तो मुझे यहाँ पर क्या करना है, देखो ए के जगह पर ए दिया गया है, डी के जगह पर डी दिया गया है, मुझे इसको सोलह बनाना है, यानी N minus one upon two को मेरे भाई सोलह बनाना है। तो मैं यहाँ पर क्या बोलूँगा, मैं यहाँ बोलूँगा सर देखो N minus one upon two को मुझे सोलह बनाना है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तो एन सोलह इंटू दो बत्तीस प्लस एक हमारा तैंतीस हो जाएगा। यानी n की वैल्यू अगर हम तैंतीस रखते हैं, n की वैल्यू यहाँ पर हम तैंतीस रखते हैं दोनों जगह पे, तो हमें सोलहवें टर्म का रेशियो मिल जाएगा। उसी तरीके से अगर पांचवें टर्म का रेशियो चाहिए होता तो हम इसे पांच बनाने की कोशिश करते, पांच बनाने के लिए n का मान ग्यारह रखना पड़ता। समझ में आ गया? तो अगर हम यहाँ पर पुट करते हैं और n का मान कितना पुट करते हैं मेरे भाई, तैंतीस पुट करते हैं, तो n का मान तैंतीस पुट करने पे ये हमारा बनेगा a plus तैंतीस में से एक गया बत्तीस, बत्तीस का आधा सोलह डी हो जाएगा भाई, और यहाँ नीचे भी हो जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा तो a plus सोलह डी हो जाएगा। अब इधर तो आ गया, यहीं पर यही वाला n का मान इधर भी रखो, तो तैंतीस का पांच गुना कितना हो जाएगा, एक सौ पैंसठ प्लस तीन वन सिक्सटी एट हो जाएगा। यहाँ पे देखो तैंतीस का पांच गुना कितना हो जाएगा, एक सौ पैंसठ प्लस तीन एक सौ अड़सठ, और तैंतीस का तीन गुना निन्यानवे और चार एक सौ हमारा कितना हो जाएगा तीन, one sixty eight upon one zero three, option number B for Baahubali. तो था ना भाई बढ़िया सवाल, बताओ। <laughs> ठीक है, कहा तो था मेरे भाई यहाँ पे कि इनके sum of N A term का रेशियो हमारा इतना है, तो ये लेकर आ गए, और उसके बाद यहाँ पर जो है सोलह बनाने की हमने इसको कोशिश की है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उनतीस नंबर सवाल, एमपीपीजी ग्रुप। मतलब मैंने है ना Arithmetic Progression पर जहां जहां से जितने सवाल मिले सारे छांट डाले आप लोगों के लिए कि एक ही वीडियो में, संपूर्ण वीडियो में कंप्लीट एपी हम आपका खत्म करवा दें, पूरा का पूरा एपी खत्म करवा दें और आपका कोई भी डाउट ना बचे, कहीं पर कोई भी सवाल आपका ना बचे। ठीक है, आइए तो क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए। If the tenth term of AP is इतना and seventeenth term is eight more than thirteen term, find the AP. ठीक है, यहाँ पर कि दसवां टर्म जो है वो एपी का कितना है, तो a plus nineteen D, A plus now D, A plus now D का मान हमारा कितना है, तो इक्कीस है। ठीक है कि tenth term of AP is इतना। फिर बोला गया सत्रहवां टर्म आठ ज्यादा है तेरहवें टर्म से, सत्रहवां टर्म का मतलब ए प्लस सोलह डी, और ये क्या है तो आठ ज्यादा है, और किससे ज्यादा है मेरे भाई, तो तेरहवें टर्म से, यानी ए प्लस बारह डी से। बुझे कि नहीं बुझे? ए से तुम्हारा ए खत्म, सोलह से बारह मेरे भाई चार डी, चार डी का मान कितना है आठ है। बच्चे हैं बेचारे, इतना आसान सवाल बताओ दे देते हैं एग्जामिनर भी। डी का मान हमारा कितना है, तो डी का मान मेरे भाई दो है। अब डी का मान दो है तो यहाँ पर हम क्या चाहेंगे, तो हम यहाँ चाहेंगे ए। डी का मान दो है तो नौ इंटू दो हमारा अट्ठारह हो जाएगा, बराबर हो गया इक्कीस के। तो ए का मान कितना होगा, तो बोलेंगे भाई तीन होगा। ए का मान कितना होगा, तो तीन होगा। अब तुम्हारे पास पहला टर्म पता है, तुम्हारे पास डिफरेंस पता है, तो क्या एपी का मान नहीं लिख सकते हो? बोलो। तो बोलोगे हाँ सर, देखिए पहला टर्म तीन हो गया, तीन में दो जोड़ देंगे पाँच हो गया, पाँच में दो सात, सात में दो नौ, ये सर हमारा सीरीज आ गया तीन पाँच सात नौ, option number D for Devsena answer है।
ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहाँ? ठीक है, लाइक करते रहना दोस्त वीडियो को। पीडीएफ कहाँ मिलेगा? हमारे टेलीग्राम पर मिलेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और नाम है पहला टेलीग्राम rankers gurukul, दूसरा maths by aditya ranjan. दोनों टेलीग्राम पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है भाई, आ जाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और अगला सवाल और आखिरी सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस हमसे क्या बोला गया, पढ़िए। तो बोला गया the sum of first two n term of AP is equal to sum of first n term of AP, then find the n. तो यहाँ पर यह भी सवाल मुझे लगता है आप लोग कर सकते हैं, इसको मैं बोलूंगा कि मस्ट ट्राई, और यहाँ पर जो बच्चा आंसर दे दिया उसको मेरी तरफ से हार्ट मिलेगा। कहाँ पर? कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर भी आप लोगों को देना, आंसर इन कमेंट बॉक्स। बड़ा प्यारा सवाल है, देखो अट्ठाईस सवाल हम करवाए हैं और दो सवाल आप लोगों को दिए हैं एक अकेली क्लास में। ठीक है सर, क्लास की टाइमिंग क्या है? तो पहली बात देखो, मेरी रोज रात साढ़े आठ बजे क्लास चलती है और मैं अभी फ़िलहाल कोई बहुत स्पेशल टॉपिक्स पढ़ाने के मूड में नहीं हूँ। ठीक है, जैसे परसेंटेज और ये वो घिसी पिटी कहानी भाई दो साल से पढ़ा पढ़ा के थक चुका हूँ। ठीक है, एकदम पकान सी हो गई है मन में। मैं चाहता हूँ कुछ नया दूँ आप लोगों को यूट्यूब पे, थोड़े अलग अलग टॉपिक दूँ। जैसे मान लीजिए सिंप्लीफिकेशन में आपने देखा लैडर वाले सवाल, सर्ट्स इंडिसेस वाले सवाल और कुछ और, मतलब मैं थोड़ा नया करने की कोशिश कर रहा हूँ चीज़ों को लेके। ठीक है, अब वो देखते हैं बच्चों को पसंद आती है कि नहीं आती है, लॉन्ग टर्म में उसका क्या रिस्पॉन्स रहता है नहीं रहता है। ठीक है, क्योंकि एकदम है ना, देखो यार हर कोई परसेंटेज पढ़ा रहा है, हर जगह पर फैला पड़ा है, बिखरा पड़ा है, कितना पढ़ाऊँ यार। खुद की वीडियो मेरी कई मिलियंस में, कई लाखों में, मतलब छियालीस छियालीस लाख, पचास पचास लाख मेरे भाई, साठ साठ लाख ऐसे कर करके व्यूज़ हैं उस पर। ठीक है, तो ठीक है भाई, बढ़िया है, फिर से पढ़ा लेंगे, दोबारा पढ़ा लेंगे, लेकिन अभी कुछ नया ट्राई करते हैं, वो वाली बात है। ठीक है, जैसे एपी हो गया, वो मैंने कभी नहीं पढ़ा है, तो मुझे लगा एक ऐसा वीडियो आना चाहिए बच्चों को दो घंटे की मिलनी चाहिए, जिसमें अगर भविष्य में कभी एपी पर डाउट होता है तो आज के बाद वो संदेह नहीं करेंगे। सर फर्स्ट टर्म क्या है, डिफरेंस क्या है, सम कैसे निकालें। उसी तरीके से कल की क्लास, कल तो नहीं, कल क्लास नहीं होगी आपकी, परसों क्लास होगी। परसों की क्लास में हम जीपी पढ़ाएंगे आपको, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ज्यामितिक, ठीक है, और उसमें पूरा का पूरा जीपी के बारे में जो हम संपूर्ण जानकारी देंगे। तो छोटी-छोटी चीज़ है जहां पर भविष्य में आपको दिक्कत आएंगी, मुझे यकीन है कि जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो आपको प्रॉब्लम आएगा ही आएगा, और आएगा उसी समय में हमारी वीडियो रामबाण काम करेगी, ये बात याद रखना। ये जो हमने स्पेशल सीरीज बनाई है ना, जिसका मैंने बोला भी है आप लोगों को कि आप यूट्यूब पर जाना, हमारे rankers gurukul यूट्यूब पर जाकर, और उसके बाद यहाँ पर जो है प्रॉपर तरीके से ये देखो हमारा चैनल हो गया, और जाकर प्लेलिस्ट में आप ये सर्च करना दोस्त, यहाँ पे ये वाली एक स्पेशल प्लेलिस्ट ब्रह्मास्त्र सीरीज, और ये ब्रह्मास्त्र सीरीज में जो जो वीडियो आपके लिए डाल रहा हूँ ना, बहुत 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 महत्वपूर्ण वीडियो हम डाल रहे हैं, समझ गए। अभी बस इतना ही आप लोगों से बोलेंगे भाई कि देखो मन लगा के पढ़ो। दुनिया जो पढ़ाई कर रही है बहुत बढ़िया, जो नहीं पढ़ाई कर रही है उनके लिए भी बहुत बढ़िया। आप लोग अपने लिए डेडिकेशन लीजिए। 2024 का कैलेंडर आ गया है और लोगों को लग रहा है कि अथा वक्त दे दिया एसएससी ने, इतना नहीं देना था। पर देखो वास्तविकता पता है क्या, ये पाँच महीने छः महीने में सरकारी नौकरी की तैयारी नहीं होती है, पागल बनता है आदमी और कुछ नहीं होता है।
आपको सिलेबस सिलेबस समझने में ही सात आठ महीने लग जाएंगे भाई ढंग से, चाहे वो मैथ का हो, इंग्लिश का हो, रीजनिंग का हो, जीएस का हो, तो इतना वक्त तो आपको लगना ही लगना है। अब इतना वक्त लगना है तो भाई जो मान के चल रहा है अच्छा कोई बात नहीं, मैं तो अभी फर्स्ट ईयर में हूँ, मेरे पास तो बहुत समय है। भाई जब तक तुम ग्रेजुएशन करोगे ना तब तक मेरे भाई भीड़ बहुत नौकरी लेके चल जाएगी, और उसके बाद तैयारी करनी शुरू करोगे तो दो साल तुम्हें और लग जाएंगे। तो क्यों अपने आप को उतना समय देना। आप चाहे ट्वेल्थ में है, फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, आप किसी भी ईयर में है, आप अभी से अगर आपका फ्यूचर है गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करना तो आप लग जाइए, आप मत छोड़िए उन चीज़ों को लेके, मत टालिए कल के लिए। आप ही को करना है, आप आज भी करोगे तो आप ही पढ़ोगे, कल भी पढ़ोगे तो आप ही पढ़ोगे, आपके जगह कोई दूसरा नहीं पढ़ने वाला है। भाई अगर मुझे नौकरी लेनी थी तो मैं ही नहीं पढ़ा है, मेरी बहन के पढ़ने से तो मेरा सिलेक्शन नहीं हो गया, मेरे माँ बाप के पढ़ने से तो मेरा सिलेक्शन नहीं हो गया। वो जीएस के शब्द मैंने याद किए, वोकैबुलरी मैंने याद की, क्वेश्चंस मैंने सॉल्व किए, कैलकुलेशन मेरा इंप्रूव हुआ, मॉक टेस्ट में स्कोर मेरा बढ़िया होता था। तो पढ़ाई हमने की तो फायदा भी हमें ही मिला। कहने के लिए होता है कि परिवार का स्टैंडर्ड बढ़ा है, बढ़ा है, बिल्कुल बढ़ा है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर सबसे ज़्यादा अपनी कमाई का कोई सुख भोग रहा होता है तो वो वही इंसान होता है जिसने उस पर मेहनत करके कमाया है। समाज में अगर सबसे ज़्यादा इज्जत होती है तो उसी व्यक्ति की होती है जिसने उसको हासिल किया है। बाकी लोगों को तो उनके नाम से जाना जाता है, अच्छा फलाने का भाई है, फलाने का बेटा है, फलाने का पिता है या जो भी है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा नाम चर्चित रहता है तो उस इंसान का रहता है जिसने उसको हासिल किया है। ठीक है, तो अभी अपने नाम के जो पीछे मतलब आगे है ना, जैसे मान लीजिए कि किसी कोई शर्मा जी हैं, कोई वर्मा जी हैं, तो अपने पिता का नाम लेके घूम रहे हो, जब कमा लोगे तो अपना नाम लेके घूमोगे, I S ऐसे करके। वो बात है ना कि अभी जो है आपके नाम के आगे जो टाइटल लग रहा है वो आपके पिता की देन है। जैसे आदित्य रंजन है, आदित्य कुशवाहा है, मान लीजिए कुशवाहा मेरे पिता की देन है, और अगर हमने कमा लिया, हम इंजीनियर बन गए तो इंजीनियर आदित्य रंजन, डॉक्टर बन गए डॉक्टर आदित्य रंजन, I S बन गए I S Aditya Ranjan, तो वो मेरी कमाई होगी। तो पिता के कमाई से अपने कमाई तक बदलते बदलते वक्त लगेगा, लेकिन अगर वो ट्रांजिशन लेकर आ गए तो मेरे भाई अपने आप जिंदगी में एक बहुत बड़ा भौकाल होगा। तो थोड़ा सा करो उन चीज़ों को लेके, भटकाव हर जगह है, यूट्यूब पर तो भतेरे चैनल हैं, हर जगह बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है, और हर जगह पे कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं चल ही रहा है, हर जगह बढ़िया भी है, मैं कहीं पर कुछ बोल नहीं रहा कि हाँ वो सही नहीं है, ये गलत है, सब बढ़िया है, सब परफेक्ट है, बट उस पूरे भीड़ में आप कहाँ पर अपने आप को एनालाइज करते हैं वो देखिए ज़रा, आप यहाँ पे कहीं भटक तो नहीं गए, ठीक है। ये जो वैकेंसी आएगी, जब लोग फॉर्म भरेंगे और लाखों की संख्या में फॉर्म भरेंगे, जब सेंटर पर आप जाएंगे तो उस पूरे भीड़ में अपने आप को देखिएगा कि कहाँ पर आप एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। वो जो पूरी भीड़ पड़ के आती है उसमें कई ऐसे होते हैं जो रिपीटर होते हैं, जो सिलेक्शन लेकर और उसके बाद में अपने डिपार्टमेंट को बदलने के लिए, शहर को बदलने के लिए दोबारा से पेपर भरने आते हैं, ठीक है। और आपको पता भी नहीं चलेगा इस बात को लेकर, ज़्यादा जिक्र करेंगे तो वो बताएंगे भी आपको, ठीक है। और आपको लगेगा सारे मेरे जैसे हैं, कोई आपके जैसा नहीं है, सब आपसे ऊपर हैं कहीं ना कहीं, बस आप अपने आप को जो है ज़्यादा सुप्रीम मान के बैठे हैं।
अब ठंडी का दिन आ रहा है तो थोड़ी सुकुवारी भी लग रही होगी, थोड़ा बेड पे जो है आराम से लेट लेते हैं। अब दिवाली है तो चलो घर चल लेते हैं, कौन पढ़ता है। अभी मैं देख रहा हूँ माहौल यहाँ पे, मैं तब से देख रहा था दिवाली है, बच्चों को पहले से छुट्टी मनाने की आदत। ऑफलाइन में सर पहले से छुट्टी दे दीजिए, सात दिन की छुट्टी दे दीजिए, दस दिन की छुट्टी दे दीजिए। ठीक है भाई, मना लेना यार, औकात ऐसी बना लो तुम यहाँ पे कि मॉरिशस में छुट्टी मनाओ, स्विट्जरलैंड में छुट्टी मनाओ, ठीक है, छोड़ो भारत में ही मनाली है और कहाँ कहाँ कश्मीर है और कहाँ कहाँ पर है वहाँ घूमो। अभी तुम्हारी छुट्टी छुट्टी क्या कहलाएगी, रजाई में बैठ के वेब सीरीज निपटाओगे और फिर उसके बाद जो है चार साल के बाद भी बेरोजगार कहलाओगे। तो ऐसा काम मत करो। समय बर्बाद करने के लिए बहुत अथा पड़ा हुआ है, लेकिन बनाने के लिए बहुत कम समय है और उसमें अगर बना लिया तो ज़्यादा फायदा है। ठीक है, थोड़ा कट ऑफ की तरफ भी एक बार नज़र लगा लो कि कहाँ से कहाँ तुम्हारी कट ऑफ चल गई, डेढ़ सौ के ऊपर कट ऑफ जा चुकी है। ठीक है, कहाँ से 2012 2013 के समय में तैयारी करना और आज 2023 के समय तैयारी करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सवालों का लेवल काफ़ी लो होता था उस समय में मेरे भाई, कट ऑफ काफ़ी कम जाती थी। आज सवाल भी बढ़िया लेवल के होते हैं और कट ऑफ भी हाई जाती है और वैकेंसी तो पता ही है ना मात्र के बराबर है। तो चीज़ों को एनालाइज करो, अपने सामने यू बिठा के रखो, उसके आधार पर अपनी स्ट्रेटजी बनाओ और तब पढ़ने के लिए आगे बढ़ो। ठीक है, हम तो यहाँ से बस पढ़ा सकते हैं, कलम चला के गणित सिखा सकते हैं और ज़ुबान से आपको मोटिवेशन दे सकते हैं। जितनी ताकत हो सकती है वो आपके अंदर भर सकते हैं। ठीक है, लेकिन करना तो आप ही को है। तो मेहनत करिए आज से आप लोग, जितने भी लोग हैं यहाँ पे, लोकेश हो गए हैं, प्रिया हो गई, सारे मेरे भाई बहन की तरह हो, देखो इसीलिए समझा रहा हूँ। ठीक है, कोई बड़ा हो सकता है मेरे से उम्र में, कोई छोटा हो सकता है, तो इसलिए काफ़ी सारी चीज़ें समझा रहा हूँ। कैलेंडर आ गया, जस्ट बी सीरियस, थोड़ा सा हो जाइए आप अपने आप के लिए हो जाइए, वो चीज़ अर्न करिए जो आपका सपना आपने देखा है। अगर आप इंस्पेक्टर बनने का सपना देखते हैं तो मेहनत करिए उसके लिए भाई लोग आप। ठीक है, और एक बार हासिल कर लोगे तो फिर क्या ही बचेगा यार, कुछ भी नहीं ज़िंदगी में, फिर तो बड़े आराम से ज़िंदगी चलेगी। थोड़ा सा बन जाओ, कौन सा बोले अंबानी बन जाओ, अडानी बन जाओ, जेफ बेजोस को जो है पीछे छोड़ दो, एलॉन मस्क तुम्हारे आगे कुछ भी नहीं है। फालतू की बातें नहीं बोलूँगा यार, मार्केटिंग वाली जो बातें हैं, वास्तविकता है, वो जानो तो बेहतर है। आप लोगों को तो यार फिर भी बहुत साधन है, अपने अपने घर में बैठे हो, मोबाइल में एकदम आराम से मेरी वीडियो देख रहे हो, रिचार्ज करने के पैसे हैं। मैं ऐसे ऐसे बच्चों से ऑफलाइन में मिलता हूँ ना यार, सफ़ेदी का काम करते हैं, पोस्टर बांटने का काम करते हैं, तीन दिन से भूखे हैं, सड़क पे सो रहे हैं, कहीं पर जगह मिल गया तो किसी रात में लाइब्रेरी में सो लिए हैं, किसी ने खाने का पैसा दे दिया तो खा लिया, और तीन दिन से भटक रहे हैं कि सर काम मिल जाए तो काम कर लेंगे और उस काम से जो पैसा आएगा, जो रहना खाना आएगा सर, उसके आधार पर हम नौकरी कर लेंगे, मतलब हम पढ़ाई की तैयारी कर लेंगे। ऐसे ऐसे बच्चे हैं, देख के दिल दहल जाता है। कईयों को मेरे भाई मना करना पड़ता है कई बार भी, क्योंकि मेरे पास भी एक लिमिटेड स्पेस है जहां पर मैं उन्हें रख सकता हूँ। ऐसे ऐसे बच्चे एकदम जब रोते हुए निकलते हैं ना तो दिल दहल के रह जाता है यार उनके आंखों में देखते हुए, और फिर बोलते हैं कि नहीं यार ये कुछ करके मानेगा। अब इसी सैटरडे एक और लड़का आ रहा है, सर बस कुछ नहीं, तीन दिन से पोस्टर बांट रहा हूँ, दो सौ रुपये दिहाड़ी मिलते हैं, उसी से कभी छोले कुलचे खा लेता हूँ, कभी कुछ खा लेता हूँ, जो शर्ट पहनकर घर से आया था ना सर वहीं पहन के घूम रहा हूँ तीन दिन से, स्मेल आ रही है उसके अंदर से। और सो कहाँ रहा है तो रात में जब कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद हो जाता है तो उसके ऑफिस के सामने मेरे भाई सोता है, और वो भी किताब लेके सोता है, प्रतियोगिता दर्पण की हाथ में उसकी किताब थी और वहां से वो जीएस और करंट अफेयर पढ़ रहा था।
तो ऐसे ऐसे बच्चे हैं, दिन रात आए दिन मिलता हूँ। एक और कहानी बताता हूँ, आज पहली बार आप लोग को यूट्यूब पर ये बात बता रहा हूँ। मुखर्जी नगर में एक जहाँ पर हमारा कोचिंग संस्थान चलता है तो उसके बगल में पीजी है, ठीक है। और मेरी सिस्टर वहाँ पढ़ाई करती हैं, तो जनरली मैं रात में कई बार उनको ड्रॉप करने चला गया, रिसीव करने चला गया। तो वहाँ पर एक गार्ड लड़का, ठीक है, और लगभग मुखर्जी नगर में जितने भी यूपीएससी की कोचिंग कर रहे होते हैं बच्चे, तो अगर उनमें सीसेट की तैयारी करनी होती है तो मैथ्स मेरे पास ही पढ़ने आ रहे होते हैं, ठीक है। तो उसमें एक और लड़का है जो मतलब गार्ड की नौकरी कर रहा है वहाँ पे, वो सारा टाइम रात में उसकी नाइट ड्यूटी लगती है, नाम मैं बोलूँगा नहीं, थोड़ी प्राइवेसी की बात हो जाती है। वो वीडियो देख रहा होता है मेरे यूट्यूब पे रात में, भाई वो गार्ड की नौकरी करता है। जब मैं जाता हूँ गाड़ी लेके तो वो गेट खोलेगा, और यकीन नहीं करेंगे उसने ऑफलाइन क्लासेस ले रखा है और उसके बाद में वो ऑनलाइन के भी क्लासेस को लेता है। मैथ्स के सारे वीडियो उसने पढ़ रखे हैं, पूरा दिखा रहा था। और उसके बाद में वो रात भर उस लाइट में वो जीएस की तैयारी कर रहा है। एम लक्ष्मीकांत नाम की किताब पूरी चाट चुका है वो पढ़ के। कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो उसको नहीं आती है। दो अटेम्प्ट उसने दिया, उसका हो नहीं पाया है, और उसके बाद वो तीसरे अटेम्प्ट की तैयारी कर रहा है। जब आप बात करेंगे ना, ऐसा लगे कितने नॉलेजेबल पर्सन से आप बात कर रहे हैं। और एक परसेंट उसको अपने गम में दुख नहीं है भाई कि मैं गार्ड हूँ और मैं गार्ड की नौकरी कर रहा हूँ। उसको खुशी महसूस होती है, उसको अच्छा लगता है। कहता है सर कोई बात नहीं, रात में है बस जागना होता है यहाँ पे, और उसके बाद लोग आते हैं सर वो भैया हैं गेट खोल देते हैं, बस मेरे ड्यूटी मेरे मालिक ने इतना दे रखा है कि मुझे जागना है, तो मैं जागता हूँ और कंबल ओढ़ के अपना चुपचाप पढ़ाई कर रहा होता हूँ। तो जब भी आता हूँ हमेशा पूछता हूँ कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, होगा तो बताना। आते वक्त जाते वक्त हमेशा मिलता हूँ, इतना सुकून मिलता है ना उसको देख के मुझे, कि मुझे उसको देख के ऐसा लगता है यार मुझे और मेहनत करने की आवश्यकता है। बताओ यार, इतने कम साधन में लोग पढ़ रहे हैं, नौकरी करते हुए, और लड़का, वो लड़का किसी ना किसी दिन इतिहास रचेगा ही रचेगा वहां पे। तो ऐसे ऐसे बच्चे हैं। कई बार सोचता हूँ मैं बताऊँ ना बताऊँ आप लोग को ऑनलाइन में, कई पहले तो बहुत सारी बातें मैं बताता था आप लोग को, लेकिन धीरे धीरे वक्त आते आते मुझे लगा कि चलो ठीक है, काम की बातें करनी चाहिए, पढ़ाना चाहिए। बट फिर ये धीरे धीरे मैं क्राउड को भी देख रहा हूँ कि ऐसी दिशा में भागता चला जा रहा है कि बस इंस्टाग्राम, टिकटॉक और ये रील्स वील्स और यूट्यूब के शॉर्ट्स के चक्कर में पड़े हुए हैं, कभी मतलब ही नहीं है किसी चीज़ों से लेके। ठीक है, तो हमने कहा चलो आज बात करते हैं, ज़रूरी है यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा आपके अंदर की चीज़ों को जगाया जाए। अब दिवाली छठ में तो सब धो धा के फेंक ही दोगे, ठीक है। पहली ये दिवाली है और शायद इसके पहले मेरे भाई दूसरी दिवाली, मैं दूसरी दिवाली मना रहा हूँ, इसके पहले मैंने कोई दिवाली भी नहीं मनाई थी। और दिवाली और छठ के छुट्टियों में तो मैं कभी घर भी नहीं गया। मैं आप लोगों को आज ओपनली प्लेटफॉर्म पे कहता हूँ, जो मेरे साथ के लोग हैं वो जानते होंगे, जिस लाइब्रेरी में मैं पढ़ता था उस लाइब्रेरी के ऑनर मुझे जानते हैं कि क्या दिवाली था क्या छठ था। मैं लोगों के घर में दिए जलते हुए देखूंगा, लेकिन वहाँ चुपचाप अपने रूम में दिया जला के, कैंडल जला के मैं पढ़ाई करूंगा। ठीक है, ऐसी स्थिति यहाँ पर। भाई एक बेरोजगार की क्या दिवाली यार, क्या मतलब है। ठीक है, थोड़ा खुश रह लो, परिवार के साथ रह लो, लेकिन सबसे बड़ी खुशी आप अपने माँ बाप को क्या दे सकते हैं? कामयाबी दे के, कामयाब बन गए मेरे भाई। ठीक है, एक माँ को आपके धन दौलत से मतलब नहीं होता, आपके कंधे पे सितारे से मतलब होता है। सबसे ज्यादा खुशी उसको उससे मिलती है। कभी पहन के जाना देखना, कमा के जाओगे ना तो जो पिता का जो सीना चौड़ा होता है, जो वो खुश महसूस करते हैं वो।
तो ये बच्चे हो, थोड़ा घूम घाम लो, समझ में आता है, लेकिन थोड़ी तैयारी शुरू करो मेरे भाई, बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही आवश्यक है, ठीक है। एक दिवाली में गया मैं घर पे, दो दिवाली में गया, ऐसा लग रहा है कि लोग बार बार हर नजरे यही सवाल पूछ रही हैं कि तुम्हारा क्या हुआ अब तक, कहीं सिलेक्शन लिए कि नहीं लिए, अभी बेरोजगार घूम रहे हो। तीसरी बार से जाना ही छोड़ दिया हमने, हमने कहा नहीं जाएंगे भाई, जब तक कुछ बनेंगे नहीं जाएंगे नहीं हम। बुलाते रह गए लोग, कहते रह गए लोग, भाई यही लोग जो हैं बुला रहे हो, बुलाने के बाद वहीं ताना मारेंगे, क्यों जाना है, नहीं जाना है। और अब काम का प्रेशर इतना हो रखा है कि अब काम की वजह से नहीं जाना है। मेहनत करिए सर आप लोग, ठीक है। ज़िंदगी में शायद थोड़ा बहुत जो अचीव किए हैं उसके दम पर कह रहे हैं, हमने तो ज़िंदगी का हर फेज पिछले दो सालों में देख लिया है, ठीक है। पोस्टर बांटने से लेके पोस्टर बंटवाने तक का फेज हम देख रहे हैं, तो उसी के आधार पर बोलेंगे, मेहनत करिए सर, ठीक है। बाकी तो आप लोग समझदार ही हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अच्छे से अगले सेशन में। बाकी वीडियो कैसी लगी तो अपने प्यार भरे कमेंट ज़रूर बताना, ठीक है। और थोड़ी सी अंतरात्मा अगर जागी हो तो अपने लिए मेहनत करना, ना कि मेरे लिए, अपने माँ बाप के लिए और किसी और के लिए। अपनी अंतरात्मा अगर जागी हो तो, नहीं जागी हो सोए रहना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो, love you all, take care, bye.